आज हम लोग हमारे पहाड़ों वाले स्वर्ग, जिसका नाम हम देते हैं प्राकृतिक, हमारे खेत में आए हैं, जिसका नाम जिसका फर्म का नाम है हमारी श्री पी सी एम प्राकृतिक जैविक फॉर्म। सत्ताईस नक्षत्र के हमने पेड़ लगाए और एक सौ आठ तरीके के हमने पॉजिटिव सकारात्मक ऊर्जा या ऊर्ध्व गति के पेड़ लगाए जो पॉजिटिव एनर्जी देते हैं, उसका पूरा वर्णन है। पेड़ों में भी नेगेटिव और पॉजिटिव एनर्जी होती है। तो सर ये हमारा इसमें सर हमने जितने लगाए हुए हैं इसकी प्रॉपर पेड़ पौधों के साथ आप लोगों के पास भी आएगी, ये पूरी लिस्टिंग है, आप देख रहे हैं। इसका साइंटिफिक नेम भी, हिंदी नेम भी है, यूजेस भी हैं और इसका विथ फोटोज़ हमने ये सब लगाए हैं। यहाँ पे ये ड्राई लैंड है। कौन सी लैंड है ये? यहाँ ज़मीन में पानी नहीं रहता है। यहाँ हमने ऐसा सिस्टम बनाया कि यहाँ एक बूंद भी पानी का उपयोग है। कितनी बूंद का? और यहाँ पानी का स्टोरेज, एक बूंद भी हमारा पानी यहाँ वेस्ट नहीं होता। यहाँ जो हम हमने जो सिस्टम बनाए हैं पानी का, उसमें हमारी मतलब ये फसल और गर मतलब ये इसके बाद जो हमारी फसल आएगी, ये दोनों फसल हम ले सकते हैं बिना पानी के। इसमें हम लोगों ने क्या सिस्टम किया हम आगे दिखाएंगे। हमने अठारह तरीके के छोटे बड़े इसमें हमने पानी का मैनेजमेंट किया, मतलब छोटे छोटे हमने गड्ढे बनाए हैं, छोटी सी तालाब टाइप का बनाए हैं और उसी का जो पत्थर उपयोग है उसी में इसको आजू बाजू की जोड़ाई और ऐसे वाटर हार्वेस्टिंग का या पानी को एकत्रित करने का इतना ज़बरदस्त सिस्टम बनाया हमने कि आप लोगों की आत्मा प्रसन्न हो जाएगी। पंच तत्व को और सिर्फ गोबर, गौमूत्र, फूल पत्ती और फल का रस, इसका उपयोग करके अगर हम खेती करें तो हमारी धरती भी दिन पे दिन उपजाऊ हो जाएगी और हमारे पेड़ पौधे भी मजबूत हो जाएंगे। अब इसी पत्थरों से हमने देखिए गौशाला बनाई पूरी। देखिए आपको देख रहे हैं छोटी छोटी फाड़ियाँ, पत्थर, चट्टान क्या कहते हैं आप लोग, ये देखिए ये हमारी पूरी गौशाला बनी है। इसका भी एक एक इंच पानी हमारा, मतलब हमारा एक बूंद पानी भी हम वेस्ट नहीं करते। इसका भी पूरा पानी हमारा कहाँ जाता है? उसमें जाता है, इसका भी जाता है और जो पानी का रिजर्वेशन है वो भी इससे होता है। देखिए कितना सुंदर है ये, बनने में भी कितना सस्ते में बन गया है। तो पानी के एक एक बूंद का हम लोग कैसे यूटिलाइजेशन करते हैं या कैसे उपयोग करते हैं वो आप देख सकते हैं। अगर हम मेड़ों मेड़ों में उससे डबल जिसके अंदर नाइट्रोजन हो ग्लिसीडिया लगा दें, जिसको गिरीपुष्प कहते हैं, क्या कहते हैं, उसमें पच्चीस से तीस किलो ग्रीन मैन्योर निकलता है एक पेड़ से। उसको कुछ नहीं करना, काटना और बिछा दो आप, वो नेचुरली हमारी ज़मीन पे अच्छा दान या मल्चिंग कर देगा नेचुरल। अब आपको ये जो ऐसे दिख रहे हैं ये सब पेड़ है। देखिए सागौन के पेड़ है जो दुनिया के सबसे महंगे पेड़ों में से एक होते हैं। ऐसे हम लोगों ने चारों तरफ अलग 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 तरीके के पेड़ लगाए हुए हैं। ये अभी हमारा देसी मक्का लगा था, देखिए इसका साइज़ बड़ा छोटा है, ये अभी पूरी तोड़ाई हुई है इसकी। उस साइड हमारा पूरे फल का बगीचा अच्छा बड़ा। अब ये जो आपको पहाड़ दिख रहे हैं, ये पूरे पहाड़ों का रस इस धरती में आता है, मतलब कोई औषधि गुण से हमारी धरती में पड़ता है और हमारी ज़मीन इतनी उपजाऊ होती है। आपको चारों तरफ यहाँ पेड़ दिख रहे होंगे। अब जैसे ये तुअर लगी है, दिख रही है आपको तुअर लगी हुई, इसमें हमने अभी दो बार टू जी और थ्री जी कटिंग कर चुके हैं। इसको हमने चार बाय चार में लगाए हैं, दूर में लगाए हैं और ये देखिए पेड़ों की छाव के बीच में है।
वंदे मातरम, वंदे गौ मातरम, वंदे वृक्षम। आज हम लोग हमारे पहाड़ों वाले स्वर्ग जिसका नाम हम देते प्राकृतिक हमारे खेत में आए हैं, जिसका नाम जिसका फर्म का नाम है हमारी श्री पी सी एम प्राकृतिक जैविक फॉर्म, जिसमें हम लोग पिताजी के नाम से और हमारे यहाँ साइंटिस्ट सर देशमुख सर है जिनका सानिध्य मिला, और यहाँ पे बहुत सारी बिटिया लोग हैं जो आने वाले भविष्य में भारत को विश्वगुरु बनाने के लिए प्रयत्न रहेंगे और सब बड़े बड़े साइंटिस्ट और अच्छे अच्छी फील्ड में जाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे हमने नक्षत्र वाटिका, जो हमारे शास्त्रों में हम लोग जो हमारी खेती करते हैं इसका नाम है शाश्वतक प्राकृतिक योगिक खेती। मतलब हजारों साल पहले जो हमारे पूर्वज लोग खेती करते थे हम वो खेती करते हैं। तो इसमें नक्षत्र वाटिका होती है। नक्षत्र वाटिका मतलब जैसे पूरी दुनिया को हम लोगों ने संडे मंडे ट्यूसडे आप लोग जो जानते हैं ना, जनवरी फरवरी, ये हजारों साल पहले हमारे पूर्वजों ने दिए थे। जैसे आपने विक्रम सावंत सुने होंगे, विक्रम सावंत दो हज़ार अस्सी राजा विक्रमादित्य थे उज्जैन के, जो हमारी सबसे प्राचीन नगरी उसमें से एक है। और जो अभी आप जो ये इंग्लिश कैलेंडर देखते हैं ये दो हज़ार तेईस है, जस्ट कॉपी कैट किया गया है विक्रमादित्य से, बस इसमें जीसस क्राइस्ट का जन्म होता है इसलिए इसका सन क्या चल रहा है अभी दो हज़ार तेईस, बल्कि दो हज़ार अस्सी। फिर हमारे यहाँ तो होता है एक एक लाख साल का वर्ष, जो युधिष्ठिर सावंत कहते हैं। क्या कहते हैं? और जो हमारे ब्रह्म सावंत होता है वो एक करोड़ वर्ष का होता है। कितने का? मतलब आज से पाँच हज़ार साल पहले हमारे पूर्वजों ने, जिसमें ऋग्वेद में इसका पूरा वर्णन है, हजारों साल पहले हमारे पूर्वजों ने इस चीज़ को ढूंढ लिया था। तो अब नक्षत्र वाटिका मतलब जब चंद्रमा सूर्य के चक्कर लगाता है, जो अपनी राशि होती है, मतलब आसमान में असंख्य तारे होते हैं, देखे आप लोगों ने, तो असंख्य तारे विशेष तारे मिलके कुछ आकृति बनाते हैं, जैसे मेष सी धनु, तो ऐसी जो असंख्य तारे बनाते हैं हमारे इसमें सत्ताईस नक्षत्र होते हैं। जब इसकी आप पढ़ाई करेंगे तो इसमें सत्ताईस नक्षत्र के हमने पेड़ लगाए और एक सौ आठ तरीके के हमने पॉजिटिव सकारात्मक ऊर्जा या ऊर्ध्व गति के पेड़ लगाए जो पॉजिटिव एनर्जी देते हैं, उसका पूरा वर्णन है। पेड़ों में भी नेगेटिव और पॉजिटिव एनर्जी होती है। तो सर ये हमारा इसमें सर हमने जितने लगाए हुए हैं इसकी प्रॉपर पेड़ पौधों के साथ आप लोगों के पास भी आएगी, ये पूरी लिस्टिंग है, आप देख रहे हैं। इसका साइंटिफिक नेम भी, हिंदी नेम भी है, यूजेस भी हैं और इसका विथ फोटोज हमने ये सब लगाए हैं, देख रहे हैं आप लोग। तो ये पूरी ए, हम लोगों ने प्लानिंग के साथ इसकी है। पिछले ग्यारह साल से यहाँ यूरिया डी ए पी तो छोड़िए, गोबर गौमूत्र फूल पत्ती फल के अलावा हमने किसी चीज़ का उपयोग नहीं किए हैं। तो आप लोग ये जो देख रहे हैं ये इसकी पूरी एक बार फाइल आप सब लोग देख लीजिए।
हर्बेरियम फाइल
अब इसके अलावा हम लोग जो यहाँ पे खेती करते हैं ये लगभग हमारा पच्चीस एकड़ का प्लाट है। कितने एकड़ का है? पच्चीस एकड़ का प्लाट है। और यहाँ हम गौधारित खेती करते हैं। देखिए आप सामने आपको जो मशीन दिख रही होगी वो सोलर पैनल से सूर्य की रोशनी से बैलगाड़ी चलती है और उसके ऐसे वो फैल जाते हैं और उससे ऑटोमेटिकली क्या होता है हमारे उसमें स्प्रे होता है। मतलब एक बैल एक दिन में बारह एकड़ में स्प्रे कर देगा। और बैल में ताकत होती है जैसे सौ हार्स पावर की, मतलब सौ रुपये की ताकत है। कितनी ताकत है बैल में? तो सिर्फ उसको बीस रुपये की ताकत लगती है। उसके कारण क्या होता है, उसका शरीर भी स्वस्थ रहता है, उसको हम वेदना या कष्ट भी नहीं देते हैं, और इसके अलावा उसका जीवन बच रहा है। क्योंकि जहां हमारे यहाँ लगभग पूरे भारत देश में पंद्रह करोड़ के ऊपर बैल पाए जाते थे, आज एक करोड़ के कम बचे हैं। मतलब हम धीरे धीरे विलुप्ति की ओर जा, जाते जा रहे हैं। और अब हम जो खेती करते हैं, हम हमारे पूर्वज जो शास्त्रों से खेती करते हैं, हम उस उससे खेती करते हैं। तो इस खेती का जो नाम है, हम लोग जो हमारे शास्त्र में लिखा है, बहुत अच्छे से आपको मैं श्लोक बताने वाला हूँ, और उस श्लोक से आप पूरी प्रकृति खेती को समझ सकते हैं। और यहाँ पे आपको बहुत उन्नत चीज़ें मिलेगी। जैसे किसने सुना कि सात जन्म होते हैं हमारे, कभी अपने बड़े लोगों से सुने आप लोगों ने सात जन्म? तो वैसे ही जो हमारे देसी बीज होते हैं उनके सात जन्म होते हैं। कितने जन्म? मतलब जैसे मान के चलिए आपने गेहूं का पौधा लगाए, जब गेहूं का पौधा बीज है तो समझ लीजिए एक बच्चा है, जैसे वो बड़ा होता है तो एक छोटा बालक होता है, जैसे वो हरा होता है तो वो जवान होता है, जैसे उसमें फल आते हैं तो वो मैच्योरिटी की उम्र में पहुंचता है, और जैसे ही वो सूखने लगता है तो बुढ़ापा आता है, और बुढ़ापे के बाद जब वो सूखने के बाद मृत हो जाता है तो दाने के उस पर अपने बच्चों को छोड़ जाता है, वो शांत हो जाता है। तो ऐसे उनका जन्म होता है। तो हमारे शास्त्रों में लिखा है वृक्षायुर्वेद में कि अगर सात बार, जैसे आपने इतनी जगह गेहूं लगा दिए, लेकिन देसी गेहूं, हाइब्रिड गेहूं की बात नहीं कर रहा हूं मैं, प्राकृतिक खेती में देसी देसी गेहूं की मतलब देसी बीज की बात चलती है। तीस चालीस साल पहले ये हाइब्रिड बीज आए हैं, उसके पहले बीज नहीं होते थे, उसके पीछे पहले देसी बीज होते थे। और किसान खुद के देसी बीज को उन्नत कैसे बनाता था कि वो एक जगह लगाता था और उतनी जगह लगाने में जहाँ बहुत अच्छा होता था वहाँ चयनित प्रणाली से उतने बीज को काट के अलग रख लेता था और हर साल उसको करता था। जब वो सात साल तक लगातार करता था तो वो बीज बहुत शक्तिशाली हो जाता था। इसका एग्जाम्पल आप कैसे देख सकते हैं कि जैसे यहाँ पे ये भाई लोग रहते हैं, ये मई की महीने में भी बारह बजे इनके बच्चे दोपहर में यहाँ खेलते रहते हैं। क्यों? और अगर हम हम लोग या जो ए सी से निकल के जाएगा तो उसको तुरंत बच्चों को क्या लग जाएगी, लू लग जाएगी। प्रकृति हमारी माँ है और प्रकृति में इतनी शक्ति होती है कि हम जिस जगह रहते हैं तो उसके हिसाब से हमें ढाल लेती है। तो यहाँ पे प्रकृति में ये जो आप बीज देख रहे हैं देसी बीज, इसने हजारों साल तक पानी, आंधी, तूफान, मतलब हमारे हजारों साल पुराने बीज हैं जो हमारे पूर्वजों ने देखे गए, पूर्वजों के पूर्वजों ने, तो उनके अंदर सोचे कितनी शक्ति होगी अगर हम अच्छी क्वालिटी का बीज रखेंगे। कहते हैं अगर हमारी नींव मजबूत है, हमारा बेस मजबूत है, हम शक्तिशाली निकलेंगे। तो देसी बीज का ये ताकत होती है। अभी मैं आपको यहाँ ऐसे ऐसे देसी बीज दिखाऊंगा जिसने रिकॉर्ड तोड़, मतलब दाल का एक ऐसी देसी बीज है जो पाँच साल तक पेड़ बनता है, पाँच साल तक उगता है। कितने साल तक? और एक में ढाई से तीन साल तीन किलो तक फली आती हैं, जो पॉसिबल ही नहीं लोग मानते। मैं आज आपको दिखाऊंगा वो सब पेड़। उसके अलावा मैं आपको धान की ऐसी देसी किस्म बनाए जिसको हमने पांचवी बार पांचवा जन्म करके उसका उपयोग किए, पच्चीस कुंटल तक पैदावार होती है, खुशबूदार, खाने में मीठी, अद्भुत दाल है, मतलब धान है हमारी। मक्का हमारा देसी वाला कट गया है, संकर संकर बीज आता था हमारा एक मक्के के नाम का, उसका उपयोग किया, वो छोटे बड़े साइज में होते हैं। सर से अभी जैसे हमारे रास्ते में बात चल रही थी कि जो हम बीज खाते हैं, आपने स्वीट कॉर्न खाए होंगे और ये वाले भुट्टे, जिनने बाड़े के भुट्टे खाए लाल दाने वाले, मतलब वो अमृत का स्वाद आता है। मतलब जिसने अगर खाए होंगे वो जानते होंगे स्वीट कॉर्न उसके सामने लाइन ही नहीं लगता। सर बताइए कैसे लगते वो बाड़ी के देसी भुट्टे?
देखिए वो पूरा बहुत पहले से चलते आ रहे बीज रहते हैं उनके, है ना। और ये परंपरागत कृषि कृषि और ये जैविक और ये तो अभी हमारे पूर्वज पहले से ही करते आ रहे हैं उस चीज़ को। बाड़ी यानी अभी अपने टर्मोलॉजी क्या है उसकी, Kitchen garden
Kitchen garden.
हम्म
है ना। वो बाड़ी रहती थी, घर होता था, घर के पीछे जो है कुछ खुला एरिया रहता है रूरल एरियाज में, है ना, ग्रामीण परिवेश में जब जाते हैं हम वहाँ जैसे मानसून स्टार्ट होता है और जब जुताई लायक हो जाती है उनकी ज़मीन तो वो जोतते हैं, अच्छे तैयार किए, और बहुत सारे प्रकार के जो देसी बीज है उनके पास जो भी उपलब्ध है खरीद के नहीं लाते वो, है ना। भिंडी हो गई, बरबट्टी हो गई, ककड़ी हो गई आपका, ठीक है, भुट्टा हो गया, ये सब एक मिक्स करके फेंक देते हैं।
उसका मेन स्वाद बताइए सर।
और जब वो होता है उसका टेस्ट जब देखेंगे नेचुरली बहुत ही स्वादिष्ट होता है वो, क्योंकि अगर दूसरे आप मार्केट से ख़रीद के लाएंगे तो बहुत से केमिकल्स का उपयोग होता है, लेकिन वो लोग कोई भी केमिकल का उपयोग नहीं।
मतलब जो स्वीट कॉर्न आता है जो मीठा लगता है उससे भी हजार गुना ज़्यादा टेस्टी है, मान के चलो आप।
और इतना बढ़िया टेस्ट रहता है उसका भुट्टे का। आप बाड़ी वाला भुट्टा जब खाएंगे आप तो स्वीट कॉर्न तो क्या है, ये आपका इम्प्रूव्ड है आपका, समझ, ठीक है, उसमें बहुत सारे आपके जीन्स डाल करके उसको बनाया गया है, लेकिन वो देसी चीज़ देसी ही होती है।
हाँ, देसी होती है और मजबूत होती है, शक्तिशाली होती है। तो ये हमारे देसी बीज होते हैं, इसके बारे में आपको आगे हम पूरी पढ़ाई कराएंगे। हाइब्रिड बीज को आप ये एक तरीके से समझ सकते हैं अपने ऊपर एग्जाम्पल लेके कि जैसे हमने अमेरिका से या फॉरेन या यूरोपियन रेस की किसी लड़की से शादी की है और जब हमारे बच्चे हुए तो वो यहाँ पे मौसम को नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनकी चमड़ी जो है वो बहुत सेंसिटिव होगी। तो उसी प्रकार से हाइब्रिड बीज होते हैं, समझे आप लोग। और हमारे देसी बीज क्या शक्ति कितना भी, जैसे हमारे जो कश्मीर में रहते हैं वो बहुत आराम से रह सकते हैं, उनको फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जो साउथ में रहते हैं एकदम गर्म जगह, वहाँ भी उनको फ़र्क नहीं पड़ता। रेगिस्तान वाली जगह को रेगिस्तान में फ़र्क नहीं पड़ता है। एम पी में जो लोकल लोग रह रहे हैं उनको यहाँ की मौसम के हिसाब से अनुकूल हो जाता है, क्योंकि प्रकृति हमको माँ टाइप पालती है। एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल दे रहा हूँ, आप लोगों ने पागल देखे हैं? पागल मैंने जो हमारे यहाँ के तीन चार पागल थे जो फेमस पागल थे, मैंने एक चीज़ उनके देखा, गौर किया कि एक तो पूरा कोरोना में घूमते रहे, एक भी कोरोना में मरा नहीं। दूसरा, पागलों के बहुत घने बाल होते हैं, देखे होंगे आपने, और वो एक एक महीने तीन तीन महीने बाल नहीं धोते, फिर भी हम लोग तो शैम्पू लगा रहे हैं, ऑयल लगा रहे हैं, पता नहीं वो कुछ भी नहीं केयर करते, लेकिन उनके बाल बड़े घने होते हैं और उनको चिंता नहीं होती, मतलब टेंशन नहीं लेते वो। वो अपना जैसे भूख लगी तो खाना ढूंढने के लिए निकलते हैं, उनको जब ठंड लगती है तो वो आग सेकते हैं, जब गर्मी लगती है तो छाँव में चले जाते हैं। रात को बहुत ज़्यादा लेट आपको वो जागते नहीं दिखेंगे, जब उनको नींद आ रही वो बिल्कुल पेड़ों की छाँव में सो जाएंगे और वो ज़मीन से उठा के भी खा लेते हैं। तो आप किसी भी डॉक्टर से पूछिएगा कि उनकी पाचन क्रिया बहुत मजबूत होती है। क्यों? क्योंकि वो प्रकृति के एकदम पास रहते हैं। पागल, लेकिन रहते किसके पास? एकदम जब भूख लगेगी जब ही खाना खाएंगे, अननेसेसरी नहीं कि बिना भी भूख नहीं लगी बस खाना खाना है हमें। तो पागलों में ये आप चीज़ देखेंगे और कहते हैं चिंता चिता के समान होती है, तो उनको चिंता नहीं रहती, तो वो टेंशन फ्री रहते हैं। इसलिए पागलों की उम्र भी ज़्यादा होती है, उनको कोरोना में भी कुछ नहीं, और उनके बाल आल बड़े घने होते हैं। तो इसका रीज़न समझे, प्रकृति के पास रहने से हम कितने ताकतवर बन सकते हैं, ये है। अब जो मैंने आपको यहाँ बताया था नक्षत्र वाटिका, तो यहाँ सत्ताईस तरीके के और एक सौ आठ के पेड़ आपको पूरा घुमाया जाएगा। यहाँ पे ये ड्राई लैंड है। कौन सी लैंड है ये? यहाँ ज़मीन में पानी नहीं रहता है। यहाँ हमने ऐसा सिस्टम बनाया कि यहाँ एक बूंद भी पानी का उपयोग है। कितनी बूंद का? और यहाँ पानी का स्टोरेज, एक बूंद भी हमारा पानी यहाँ वेस्ट नहीं होता। यहाँ जो हम हमने जो सिस्टम बनाए हैं पानी का, उसमें हमारी मतलब ये फसल और गर मतलब ये इसके बाद जो हमारी फसल आएगी, ये दोनों फसल हम आ, क्या कहते हैं ले सकते हैं बिना पानी के। इसमें हम लोगों ने क्या सिस्टम किया हम आगे दिखाएंगे। हमने अठारह तरीके के छोटे बड़े इसमें हमने पानी का मैनेजमेंट किया, मतलब छोटे छोटे हमने गड्ढे बनाए हैं, छोटी सी तालाब टाइप का बनाए हैं, और उसी का जो पत्थर उपयोग है उसी में इसको आजू बाजू की जोड़ाई और ऐसे वाटर हार्वेस्टिंग का या पानी को एकत्रित करने का इतना ज़बरदस्त सिस्टम बनाया हमने कि आप लोगों की आत्मा प्रसन्न हो जाएगी। पूरा आज आपको हम दिखाएंगे। इससे पहले कि हमारे शास्त्र हमारे वेद हमें क्या सिखाते हैं, तो हमारे वेदों में एक लिखा है कि शाश्वतम प्रकृति मानव सड़गतम, शाश्वतम प्रकृति मानव सड़गतम, सड़गतम खल्लु शाश्वतम, तत्व सर्वम धारकम सत्व पालन कारकम, वारी वायु व्योम वाई जगतम, शाश्वतम प्रकृति मानव सड़गतम। बहुत अच्छे से समझिएगा, आपके जीवन भर काम आएगा, क्योंकि आप जिस अपनी फील्ड से जो भी जाएंगे तो आप भारत को विश्वगुरु बनाएंगे और आने वाले समय में हमारा गुआया गेहूं चावल धान मिर्ची मसाले पूरी दुनिया में जाएंगे, जो हजारों साल पहले हमारे जाते थे, लगभग दो सौ साल पहले तक जाते थे। तो हम प्रकृति और मानव का रिश्ता क्या शाश्वत है। शाश्वत मतलब अमर है, एक दूसरे का पर्यायवाची है, एक दूसरे पे डिपेंड है, एक दूसरे के बिल्कुल एक दूसरे से ऐसे टिका हुआ है। कैसे? देखिए, हम सब लोग पंचतत्व के बने। आज आपको पंचतत्व के बारे में मैं शॉर्ट में जल्दी से बता दूंगा। पंचतत्व मतलब भूमि, गगन, वायु, अग्नि, नीर, इन पांचों का पहला शब्द जोड़ देंगे तो भगवान, प्रकृति के भगवान। ऋग्वेद का जो बेस है वो पंचतत्वों पे ही है और उसी से पूरी कृषि के बारे में दिया। मतलब ऐसा तत्व जिसको हजारों साल पहले हमारे पूर्वजों ने ढूंढ लिया और उसको पूरी दुनिया प्रणाम कर रही है। मैं आगे इसके बारे में आपको बताऊंगा। तो हम सब किसके बने हैं? पंचतत्व के। हमारी धरती माता किसकी बची? हम धरती को जमीन नहीं बोलते, धरती माता कहते हैं। हमारी धरती किसकी? क्योंकि हमको ये अन्न देती है, अन्नपूर्णा माता है हमारी। तो हमारी धरती जो माता है ये भी पंचतत्व की बनी। किसकी बनी है? जैसे हमारे कोई शांत होता है तो क्या कहते हैं? पंचतत्व में विलीन हो गया, सुने ना आप लोगों ने। और हमारे पेड़ पौधे भी किसके? पंचतत्व के। हमारे शरीर में लगभग सत्तर से इकहत्तर प्रतिशत पानी है। कितना पानी है? हमारी धरती में लगभग सत्तर से इकहत्तर प्रतिशत पानी, और हमारे पेड़ पौधों में भी लगभग एक एवरेज माने जाए तो सत्तर से इकहत्तर प्रतिशत पानी है। हमारे वा, वातावरण में इक्कीस परसेंट ऑक्सीजन है। कितने परसेंट ऑक्सीजन है? और हमारे दिमाग को प्रॉपर माइंड को काम करने के लिए कितने परसेंट शरीर को ऑक्सीजन चाहिए? इक्कीस परसेंट। आपने देखा ना कोरोना में ऑक्सीजन लेवल डाउन हो रहा था, तो जो मेन तरीका है वो इक्कीस परसेंट है। तो जो जो चीज़ हम हमारे शरीर में उपयोग कर सकते हैं वही चीज़ें हमें किस पे उपयोग करना चाहिए? धरती माता में। और वही चीज़ें हमें किस पे उपयोग करना चाहिए? अपने पेड़ पौधों में। जो चीज़ आप अपने शरीर पे उपयोग नहीं कर सकते, जैसे हम आज यूरिया डी पी सब डाल रहे हैं, आपने स्टेरॉइड सुने, जैसे मैं मैं आपको बहुत अच्छे से एग्जाम्पल सुनाता हूँ। जैसे हम लोग जिम करते हैं, एक्सरसाइज, तो मैं दस साल से जिम कर रहा हूँ, बढ़िया देसी घी खा के नॉर्मल। मेरे साथ एक लड़का है, दो साल से जिम किया, उसने इंजेक्शन लिया, स्टेरॉइड लिया और दो साल में मेरे से अच्छी फिटनेस या बॉडी बना लिया। क्यों बनाया? स्टेरॉइड से उसने बॉडी तो बहुत अच्छी बना ली, लेकिन उसके अंदर की लीवर किडनी क्या हो गई, सुकड़ गई। मैं अगर अस्सी साल तक स्वस्थ जीवन दे रहा हूँ तो चालीस साल में वो बीमारियों से ग्रस्त हो जाएगा। तो उसी प्रकार अगर हम पंच तत्व को और सिर्फ गोबर, गौमूत्र, फूल, पत्ती और फल का रस, इसका उपयोग करके अगर हम खेती करें तो हमारी धरती भी दिन पे दिन उपजाऊ हो जाएगी और हमारे पेड़ पौधे भी मजबूत हो जाएंगे। नहीं तो जिस तरीके से यूरिया डी पी डालने से हमारी ज़मीन का ऑर्गेनिक कार्बन, जो हमारी ज़मीन की आत्मा कहते हैं, धीरे धीरे कम हो रहा है और पी एच जो जितना हम धरती से पानी निकालेंगे हमारा पी एच उतना खराब हो जाएगा। अगर हमारा पी एच थ्री पॉइंट five से नीचे हो जाए हमारे शरीर, जैसे धरती के लिए सबसे बेस्ट माना जाता है seven point two, six point five to seven point five, लेकिन बेस्ट माना जाता है सेवन पॉइंट टू। हमारे शरीर का भी बेस्ट होता है सेवन पॉइंट टू। अगर हमारे थ्री पॉइंट फाइव से नीचे पी एच हो गए तो हमें कैंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मतलब पी एच का नॉर्मल सा मतलब, अगर मैं आसान शब्दों में ज़्यादा बात करता हूँ क्योंकि मुझे आसान शब्द आता है, मैं थोड़ा बेवकूफ़ टाइप का, मुझे ज़्यादा चीज़ें नहीं समझता, कि कोई चीज़ को ग्रहण करने की शक्ति, ये इम्यूनिटी पावर है ना, तो ये चीज़ होती है। तो जब हम हमारे शरीर में उपयोग कर सकते हैं, और अगर आप इसका एग्जाम्पल देखेंगे तो आप रास्ते में देखेंगे घने जंगल, कितने घने थे वो, कभी कोई यूरिया डी पी डाला वहाँ? आप यूरिया डी पी तो छोड़िए, कभी किसी ने वहाँ पानी दिया जाके? कितने घने, कितने मजबूत हैं। तो प्रकृति में शक्ति तो है ना। आज अगर वो एक एकड़ के सागौन बेचेंगे तो तीन करोड़ का बिकेगा। कितने का बिकेगा? किसान सोच सकता है एक एकड़ में तीन करोड़ कमाने की, लेकिन जंगल कितने घने होते हैं। तो इससे हमको समझना पड़ेगा। अब कैसे ए, हमारी तीन माता, हमारे शास्त्रों में हमारी तीन माता कही गई है। कितनी माता? पहली हमारी धरती माता अन्नपूर्णा माता, दूसरी हमारी गौ माता जो साक्षात ईश्वर का रूप है। मतलब दुनिया में कोई मुझे एक ऐसी चीज़ बताइए कि जो इंटेक ले रहा है और आउटटेक प्योर निकाल रहा है, कोई है? अगर कोई चीज़ इंटेक अच्छा लेगा तो यूरिन या जो करेगा तो वेस्टेज निकालेगा, लेकिन गौ माता दुनिया में एक ऐसी है कि अगर वो पानी पिएगी, गंदा पानी भी, तो गौमूत्र औषधीय गुण से बनेगा। अगर वो गोबर निकालेगी तो गोबर खाएगी कुछ भी, लेकिन गोबर उसका और उससे ज़्यादा प्योर निकलेगा। क्यों? क्योंकि देखिए हमारे यहाँ आप लोगों ने पढ़े होंगे इक्कीस परसेंट ऑक्सीजन होता है। एक नया सर्वे आया है कि हमारे गांव में अट्ठारह से उन्नीस परसेंट ऑक्सीजन है आज की डेट में, क्योंकि इतनी ज़्यादा ये जो चल रही है ना वो प्रदूषण चल रहा है और ये जो क्लाइमेट चेंज चल रहा है, और शहर में तो बारह से चौदह परसेंट हो चुका है। कितना परसेंट? लेकिन गौ माता जो गोबर देती है उसका पता है ऑक्सीजन लेवल कितना होता है, जिसको प्राणवायु कहते हैं हिंदी में, कितना होता है? तेईस परसेंट। गाय के गोबर में, कोडिंग के साथ बता रहा हूँ, गाय के गोबर में कितना रहता है ऑक्सीजन? और जब हम उसको सुखा के कंडा बनाते हैं तो कितना होता है? पच्चीस परसेंट। कितना भड़के कितना हो जाता है वो? और फिर उसको जब हम अग्नि में प्रज्वलित करते हैं तो वो भड़के हो जाता है साढ़े सत्ताईस परसेंट। और फिर जो एक होमा खेती होती है जो हमारे शास्त्रों में ऋग्वेद का वो है, जब उसमें घी डाल के हम उसको अग्नि प्रज्वलित करते हैं तो उसमें पैंतीस परसेंट ऑक्सीजन लेवल बढ़ जाता है। कितना? और उसको धोवन का पानी कहते थे। काय का पानी? मतलब पहले क्या होता था कि दस लीटर पानी में दो चम्मच वो भभूत, जो गर, हमको भभूत देते थे ना, याद है आपके बड़े लोग बोलते थे कि ये बाबा से भभूत ले लो, बीमारियां ठीक हो जाती है। जब उस, उसको हम डालते पानी हमारा एक्लाइन हो जाता है, मतलब मिनरल, ये जो आप बोतलें खरीदते हो मिनरल वाटर नहीं होता है। आप जो ये ये डाल देंगे तो इसमें आपका शरीर का ऑक्सीजन लेवल हमेशा अच्छा रहेगा, और ऑक्सीजन लेवल अच्छा रहेगा तो हमारा दिमाग प्रॉपर काम करेगा, हार्ट की प्रॉब्लम ही होगी। इससे आपका टॉन्सिल ठीक हो जाता है। जिसको नेगेटिविटी या डिप्रेशन है उसके लिए रामबाण दवाई है। डॉक्टर आपको क्या देगा? नींद की दवाई। आप सो, दिमाग रिलैक्स होगा तो ही आप डिप्रेशन से या पागलपंती से, क्योंकि कोई पागल नहीं होता, ये एक डिप्रेशन है और हर कोई शिकार होता है, किसी न किसी के जीवन में ये चीज़ें आती हैं। तो जब ये पानी हम पीते हैं तो हमारा पानी एकलाइन हो जाता है, प्योरिटी आ जाती है। आप पानी का पी एच नापना, जादू से एक मिनट बाद उसका चेंज हो जाएगा। तो ये हमारा क्या है? organic farming है, जिसको हम organic farming नहीं कहते हैं, इसको हम natural farming या प्राकृतिक खेती कहते हैं। तो ये हमारा इतना फ़ायदा करते हैं। और अगर आ, कोई भी बड़ा पेड़ उसके नीचे ऑक्सीजन का प्रवाह बहुत अच्छा होता है तो सूक्ष्म जीव शक्तिशाली होते हैं वहाँ पे। और हम लोग क्या कहते हैं, जीवो जीवस जीवनम, मतलब जीव द्वारा ही जीवन संभव है। जैसे हमारे शरीर में छियानवे परसेंट सूक्ष्म जीव है, अगर आप माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो हमारे शरीर में पूरे सूक्ष्म जीव है, मतलब पानी सेवेंटी परसेंट, लेकिन शरीर में सूक्ष्म जीव कितने हमारे छियानवे परसेंट। अभी एक नए सर्वे में निन्यानवे परसेंट तक बोल दिए हैं, लेकिन जो पुरानी कोडिंग चल रही है मैं वही बोलूँगा छियानवे परसेंट। तो ये जीवाणु क्या काम कर रहे हैं? सांस लेने का, खाना पचाने का, ब्लड फ्लो करने का सूक्ष्म जीवों द्वारा हो रहा है। तो वैसे ही ज़मीनों में सूक्ष्म जीवों का काम होता है। तो जहाँ पेड़ों के पेड़ों में ऑक्सीजन का प्रवाह ज़्यादा होता है तो वहाँ सूक्ष्म जीव आते हैं, और सूक्ष्म जीव से हमारी खेती अच्छी होती है। वातावरण से क्या करते हैं, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस जितनी चीज़ें खींचते हैं, प्लस धरती के आसपास जो चीज़ें होती है जो जड़ नहीं ग्रहण कर पाती उनको खींच के किसको देते हैं, जड़ को देते हैं। तो हमारी ज़मीन को भी ऑक्सीजन का लेवल चाहिए ज़्यादा। अगर हम इस राख का स्प्रे करेंगे तो हमारी ज़मीन शक्तिशाली भी होगी और वहाँ ऑक्सीजन का प्रवाह क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। अब मैं आपको बता रहा था गोबर गौमूत्र, आप समझ गए कि गोबर गौमूत्र, गौमूत्र में two point five percent natural nitrogen होती है अमोनिया फॉर्म में, तो नेचुरल यूरिया का फॉर्म भी हो गया। तो गोबर गौमूत्र। अब फूल पत्ती फल कैसे, तो इसको हम बनाते हैं बायो कैटलिस्ट, बायो एंजाइम्स, जो आपको अभी वहाँ दिखाऊंगा मैं। हम कैसे, जैसे अब ये पत्ती है, इसका हम अष्टांग हृदय, हमारा हम आप में से हर किसी को गीता पढ़ना चाहिए। किसको, who am आई, मतलब दुनिया की सबसे बड़ी खोज क्या है कि मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ। अगर आपने खुद को पहचान लिया तो आप दुनिया को पहचान सकते हैं। ये अध्यात्म है, हमारी बहुत बड़ी शक्ति है। तो हमको गीता पढ़ना चाहिए, इससे आपको अपनी संस्कृति और आप कौन हो उसकी अध्यात्म की शक्ति पता। और दूसरा पढ़ना चाहिए अष्टांग हृदय। क्या पढ़ना चाहिए? हमारे वाग्भट ऋषि जी ने सब ऋषियों का हजारों साल का मिश्रण इसमें दिया है और इसमें हर चीज़ की स्पेशलिटीज़ लिखी हुई है। तो ये जैसे इसकी ही पत्ती, तो अगर आप अष्टांग हृदय में देखेंगे कि इसकी पत्ती का क्या उपयोग है तो बता देंगे कि ये वातवर्षक है, कफ पित्त को नाश करता है, ये इसमें ये चीज़ ज़्यादा नेचुरली बता देंगे। बाकी आप लैब से भी इसको निकला सकते हैं। इसकी पत्ती को आपने लिए तीन किलो, कितना लिए? एक किलो आपने लिए गुड़ या गुड़ का पानी, दस किलो में एक किलो गुड़ मिला दिए, तीन किलो लिए और दस लीटर पानी मिला दिए। और इसको आपने बायो एंजाइम से बायो कैटलिस्ट या प्राकृतिक रसायन के जैसे इसको एक कांच की शीशी में बंद करके रख दिए और ऑक्सीजन नहीं जाने दिए। अभी नॉर्मल बनाते समय इसमें बीस लाख सूक्ष्म जीवाणु हैं। कितने भी जीवाणु हैं?
और आपने नब्बे दिन का डेट डाल दिया और उसको एयर टाइट करके रख दिया और हर हफ्ते हल्का सा गैस निकाल के, मतलब खोले बस गैस निकली टाइट कर दी। नब्बे दिन बाद एक बूंद में बीस करोड़ जीवाणु हो जाएंगे। कितने करोड़ जीवाणु हो जाएंगे? उसकी शक्ति आपने वन लाख टाइम बढ़ा दी है। तो वो जो दस लीटर आप तीस रुपए के खर्चे पे बनाएंगे वो आपकी चालीस एकड़ पच्चीस एकड़ में स्प्रे हो जाएगा। कितने एकड़ में? आप जो आप पत्ती का स्प्रे बनाएंगे वो कीट नियंत्रक होगी। क्या होगी? जो फूल का बनाएंगी वो फूल वर्धक होगी। अगर किसी पौधे में जितने ज़्यादा फूल आएंगे उतने ज़्यादा फल आएंगे, और आप किसी फल का बनाएंगे तो वो फल वर्धक होंगे। तो सिर्फ गोबर, गौमूत्र, फूल, पत्ती, फल का रस और एक सी we are soil technology होती है जो मिट्टी के इससे बनती है। ये टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हैं हम लोग और इससे हम पूरी खेती कर रहे हैं। तो आप लोग देख रहे हैं सब चीज़ें। तो हम लोग सिर्फ गोबर, गौमूत्र, फूल, पत्ती और फल के रस से बहुत अच्छी खेती कर सकते हैं। आपको अभी मैं सामने से दिखाऊंगा, क्योंकि देखिए मार्केटिंग होती है, मार्केटिंग में पानी मतलब क्या होता है बताइए? बिस्लेरी। ठंडा मतलब पेप्सी, कोको कोला, और खेती मतलब यूरिया डी पी हमारे दिमाग में फिट कर दी गई है। तीस साल पहले गांव-गांव तक यूरिया डी पी पहुंची, उसके पहले यूरिया डी पी नहीं थी, ठीक है। तो यूरिया डी पी जो पहुंची है तीस साल पहले प्रॉपर पूरे गांव तक पहुंची। गलत तो नहीं बोल रहा हूं सर? इसके पहले कि हमारे पूर्वज भूखे सोते थे। मेरा तो ये मानना है कि मेरे दादाजी ने अगर सौ एकड़ ज़मीन बनाए थे तो मैं पाँच एकड़ भी नहीं बना पाया। हमारे पूर्वज तो ज़्यादा उन्नत थे। और पहले का मैं एक और चीज़ बता देता हूँ, अगर पहले हमारी पॉपुलेशन भी चालीस करोड़ थी तो हमारे दादाजी अगर आठ रोटी खाते थे तो हमारे पापा छः खाते थे, आज हम तीन खा रहे हैं। मतलब उनकी डाइट भी हमसे मल्टीप्लाई बाय क्या थी, थ्री, क्योंकि मेहनत भी ज़्यादा करते थे और थ्री टाइम्स ज़्यादा खाते थे। तो अगर हमारी पॉपुलेशन चालीस करोड़ भी थी उस ज़माने में, तो हम आज की डेट में एक सौ पच्चीस एक सौ तीस करोड़ जितना खाना खाते थे। और उस समय अगर हमारी पॉपुलेशन चालीस करोड़ थी तो हमारी गाय अस्सी करोड़ थी। कितनी थी गौ माता, कितनी थी हमारे इसमें? और आज हमारी पॉपुलेशन एक सौ चालीस करोड़ हो गई और गाय चालीस करोड़ के नीचे जा चुकी है। तो अब आप कौन सा दूध पी रहे हो, आप क्या खा रहे हो, आपको खुद नहीं पता है। टोटल केमिकल का हम उपयोग कर रहे हैं। तो ये कड़वी सच्चाई है। पहले गाँव बसता था तो एक पत्थर लिया जाता था और उसको तीन बार फेंका जाता था। जितनी दूर वो तीन बार में जाता था उतनी गोचर भूमि होती थी। मतलब गाँव बसता था सौ लोगों का, लेकिन गौ माता के लिए चार सौ गौ माता के लिए उतनी जगह गोचर भूमि कहते थे उसको। कौन सी भूमि? और गो जो निकला है संस्कृत शब्द है, अंग्रेजी में जो गो निकला है वो गो से ही निकला है, गोचर से ही। तो हम संस्कृत इंग्लिश इंग्लिश की जितनी लैंग्वेज है उसमें फोर्टी परसेंट संस्कृत से निकली है। किससे निकली है? एक गूंगा आदमी भी इशारे से बता सकता है कि ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, अपनी बात समझा सकता है। तो इंग्लिश एक लैंग्वेज है, इससे हमको कॉम्प्लेक्स नहीं खाना चाहिए, बाप रे हमको इंग्लिश नहीं आती है, वो हिंदी नहीं आती। सब लैंग्वेज एक भाषा है, सबकी इज्जत है, लेकिन किसी को हम बहुत महान मान ले तो वैसा नहीं। सबसे महान लैंग्वेज तो संस्कृत है जो निन्यानवे पॉइंट नौ परसेंट प्योर है। एक सुपर कंप्यूटर का टेस्टिंग की गई थी तो हमारे हर एक वर्ड का मतलब संस्कृत इतनी प्योर लैंग्वेज है कि अगर आपके दस शब्द हैं तो दस शब्द की स्पेसिफिक नाम है, इंग्लिश के एक शब्द के छः मतलब भी हो सकते हैं। तो इस चीज़ को हमको समझना पड़ेगा।
क्योंकि देखिए मैं बार बार ये बोल रहा हूँ, वो देश दुनिया में आगे नहीं बढ़ सकता जिसको अपनी संस्कृति पे गर्व की अनुभूति ना हो। क्या ना हो? गर्व की अनुभूति। और मुझे मेरे देश पे, मेरे पूर्वजों और मेरी संस्कृति पे गर्व की अनुभूति है, इसलिए मैं आप आपको बोल सकता हूँ कि आपको proud to be an Indian है, प्राउड टू बी ए भारतीय। और अपने पूर्वजों में हमें क्या करना चाहिए? गर्व करना चाहिए। हमें थोड़ा सा कम्युनिस्टों द्वारा गलत इतिहास पढ़ाया गया, इसलिए हम लोगों को थोड़ा कॉम्प्लेक्स रहता है कि हम सांप पकड़ने वाले, गाय चराने वाले लोग थे, ये बोला जाता है ना, लेकिन ये बहुत गलत है। आज पूरी दुनिया हमसे लेसन ले रही है। जैसे ऑस्ट्रेलिया में एक बहुत बड़ा, अभी सर से भी बात हुई थी कि सर्जरी होती है, वह फादर ऑफ सर्जरी लिखा गया ऋषि सुश्रुत। तो समझ रहे हैं, पूरी दुनिया से जीरो आर्यभट्ट द्वारा दिया गया, वन से नाइन तक की गिनती के बाद मैथ्स खत्म हो जाता है, जब जीरो जुड़ता है जब साइंस चालू होती है। तो आप समझ रहे हैं इसको बहुत अच्छे से, तो इसको आपको बहुत समझना है अच्छे से कि हमारी संस्कृति सर्वश्रेष्ठ है। अब पंचतत्व कैसे काम करता है इसके बारे में बहुत अच्छे से समझना आप लोग। मैं पंचतत्व के बारे में आपको बता रहा हूँ। आप लोगों ने बायोडायनेमिक फार्मिंग या प्राण ऊर्जा खेती के बारे में सुने हैं? सुने हैं? ठीक है, मैं थोड़ा सा और अच्छे से बता देता हूँ। लगभग दुनिया में जितने देश हैं उन कई देशों की एक माला पिरोई गई, उसमें अलग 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 खेती की टेक्नोलॉजी ली गई। एक जर्मनी के साइंटिस्ट थे, उनने इसको उपयोग किया और पूरी टेक्नोलॉजी ली गई। आपको जान के गर्व की अनुभूति होगी कि इसमें गौधारित खेती और कृषि पंचांग, गौधारित खेती और क्या कृषि पंचांग का अस्सी परसेंट है, बाकी पूरी दुनिया की टेक्नोलॉजी और हमारी अस्सी परसेंट क्या टेक्नोलॉजी है हमारे यहाँ से ली गई। गौ आधारित और कौन सी? कृषि पंचांग। अब कृषि पंचांग मतलब क्या कि हमारे जितने भी काम होते हैं तो मुहूर्त देख के किए जाते हैं ना, कि ये मुहूर्त होगा तो ये करना चाहिए। आप लोगों के यहाँ मम्मी बोलती होंगी कि बेटा अमावस्या में मत निकलो, पूर्णिमा में मत निकलो, तो ये क्या मतलब है इसको आप आप समझेंगे। तो देखिए ये हमारी धरती है, ये हजारों साल पहले हमारे पूर्वजों ने जो पंचतत्व की खोज की वो इस प्रकार की कि चंद्रमा का चक्कर धरती लगाती है साढ़े सत्ताईस दिन में। कितने दिन में लगाती है? साढ़े सत्ताईस दिन में। और आ, आसमान में असंख्य तारे देखते हैं आप, होते हैं ना अनगिनत, अगणित, जिसको हम गिन नहीं सकते। तो उसमें कुछ विशेष तारे मिलके अलग अलग प्रकार की ऐसी आकृति बनाते हैं, उसको क्या कहते हैं हम लोग? हिंदी में बोलिए, मैं इंग्लिश नहीं समझता। नक्षत्र तो तारे के समूह को हो गए, विशेष बारह प्रकार के तारे बनाते हैं नक्षत्र, मतलब समूह बनाते हैं, वो नक्षत्र बनाते हैं। क्या कहते हैं उसको? राशि कहते हैं। क्या कहते हैं? आप लोगों के नाम पढ़े ना, मेष, सिंह, धनु, वृश्चिक, मीन, ये सब आप लोगों के नाम पढ़े ना। अब आप इमेजिन करके देखिए कि ये ये हमारा धरती है, इसका चक्कर लगा रही धरती, और ये अलग अलग प्रकार के बारह ऐसी राशि बनी हुई पृथ्वी के चारों तरफ, ठीक है। और ढाई से सवा तीन दिन तक एक राशि में रहती है। कितनी राशि में? तो ढाई से ढाई से सवा तीन का बीच को आप मल्टीप्लाई बाय बारह से करोगे तो लगभग साढ़े सत्ताईस का एवरेज आ जाएगा, ठीक है। अब मान के चलिए कि चंद्रमा धरती के चक्कर लगा रहा है और राशि से ढाई से सवा तीन तक रह रहा है ऐसे, और अगर मेष, सिंह और धनु राशि में आ रहा है, तीन राशि, क्योंकि बारह राशि है, आसमान को हम देख रहे हैं वो आकाश तत्व हो गया, एक तत्व हो गया। अब चार तत्व बचे, कितने तत्व बचे? तो जो आसमान, जो हमारे जो आसंख चंद्रमा तारे और ये जो हैं, ये क्या हो गए? आकाश तत्व। समझ गए आकाश तत्व। अब ये चक्कर लगा रहे हैं और मेष सी और धनु राशि में आए, ठीक है। तो ये तीन राशि में आए तो अग्नि तत्व को प्रभावित कर रहे हैं। किसको? अब हमने दूसरा तत्व का उपयोग देख रहे हैं। जैसे ही अग्नि तत्व को प्रभावित करेंगे तो अनाज वाली फसलें बहुत जबरदस्त होगी। मतलब उस समय हमने नक्षत्र में देख ली कि मेष राशि में है या सिंह राशि में या धनु राशि में, तीन राशि में। इस समय हमें अनाज को बो देना चाहिए। अनाज में क्या आता है? गेहूं, धान, मक्का, सोयाबीन, ये सब। अब फिर चक्कर लगाया और भूमि तत्व आ गई। कौन सा तत्व? जिसमें वृश्चिक, मीन और कन्या को वो कर रहा है। तो ये तीन राशि में अगर आ गया तो भूमि तत्व को प्रभावित कर रहा है। और अगर इस समय भूमि तत्व या धरती तत्व को अगर प्रभावित कर रहा है तो इस समय हमारी जड़ वाली फसलें बहुत अच्छी होगी। जड़ वाली फसलें जैसे आलू, गाजर, मूली, प्याज, मतलब जबरदस्त विज्ञान। फिर ऐसे चक्कर लगा रहा है और अगर वायु तत्व को प्रभावित कर रहा है तो फूल वाली फसलें बहुत जबरदस्त होगी। फूल वाली फूल वाली फसलों में क्या क्या जाती है? सूर्यमुखी, फूल गोभी, गुलाब, एटसेट्रा, अलग अलग। अब एक और चार तत्व हो गए, एक आखिरी तत्व क्या बचा? जल तत्व। अब जल तत्व में अगर आ रही है, फिर तीन राशि को प्रभावित कर रहा है, तो क्या होगी? पत्ते वाली सब्जियां बहुत अच्छी होगी, पत्ता गोभी, पालक, धनिया, इस तरीके का। मतलब ऐसा विज्ञान कि हमें कब हल चलाना है, कब हमें हार्वेस्टिंग करना है, कब हमें, जैसे अमावस्या हुई तो क्या होता है, जब चंद्रमा धरती के पास आता है तो पानी का लेवल, समुद्र का लेवल क्या हो जाता है? बढ़ जाता है, ज्वार भाटा फटता है। और जब दूर जाता है तो समुद्र या पानी का तत्व नीचे हो जाता है। वैसे हमारे शरीर में भी इकहत्तर प्रतिशत पानी है, अगर चंद्रमा पास आएगा तो वाटर लेवल हमारा बढ़ जाएगा, अमावस्या में कम हो जाएगा। वाटर लेवल कम हो तो हमारी एनर्जी कम हुई, हमको चक्कर आ सकते हैं, इसलिए कहते हैं अमावस्या में ज़्यादा लंबे में, मतलब हर चीज़ के पीछे एक साइंटिफिक क्या है, पूरा फैक्ट है, पूरे एक एक चीज़ है। तो इस तरीके से जब चंद्रमा पास आएगा या ऊपर चले जाएगा तो धरती में सूखापन आ जाएगा, तो उस समय हमें क्या करना चाहिए? हमें निंदाई करना चाहिए, गुड़ाई करना चाहिए, क्योंकि निंदाई करने का तुरंत वो पेड़ पौधे सही हो जाएंगे। मतलब पूरा इसके पीछे गणित है। और गोबर गौमूत्र से मैंने आपको बता ही दिया कि आगे भी और आपको बहुत अच्छे से बताऊंगा। तो ये हमारे गोबर गौमूत्र की शक्ति है, ये हमारा साइंस है। आज को समझ में आया थोड़ा बहुत पंच तत्व के बारे में आपको? अब आपकी रुचि बढ़ेगी जब आप इसको पढ़ेंगे तो बहुत अच्छे से आप इतनी अच्छी चीज़ों को आप समझ पाएंगे कि आपको proud to be an Indian feeling आएगी कि नहीं यार हम भारतीय हैं और ज़बरदस्त हमारा सिस्टम था। तो अब इससे क्या हुआ, हमारे इसमें होता है चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, सावन, भादो। अंग्रेजों ने इसका जस्ट कॉपी कर लिया। मैंने बताया ना जीसस क्राइस्ट का जिस दिन जन्मदिन आता है उसलिए दो हज़ार तेईस उस उस दिन से उन्होंने उस दिन को स्टार्ट कर दिया। और उन, उनने क्या कर दिया, मार्च को क्या कर दिया, चैत्र कर दिया। अप्रैल से क्या उठा लिया, जैसे आपने सुने होंगे जूलियस सीजर, यूरोप देश का बहुत पैसे वाला, तो उसके नाम से जुलाई रख दिए। उसका भांजा था अगस्त, तो उसके नाम से अगस्त रख दी। मतलब कोई इसके पीछे साइंस नहीं है, हमारी चीज़ों को उठा के। अब हमारा साइंस कहते हैं नया साल कब आता है हमारा, जनवरी बोला किसी ने, है ना, और किसी ने वो, ये अंग्रेजों का आता है दिसंबर में, नया साल जनवरी में होता है। अब दिसंबर में एक चीज़ मुझे बताइए कि चारों तरफ बर्फ़ और ठंड रहती है, कोई लोगों की फसल भी नहीं कटती, कोई नया साल बना सकता है? तो उन्हें अलग दिखाने के लिए। अब चैत्र में क्या होता है, जब धरती सूर्य का पूरा चक्कर लगा लेती है, क्या कर लेती है धरती, जब सूर्य का एक पूरा चक्कर लगा लेती है जब एक नया साल होता है। जैसे आप देखेंगे ना तीन सौ तीन सौ साठ डिग्री सर्कल का भी होता है, हमने दिए सर्कल, ट्रिग्नोमेट्री, ज्योमेट्री हमने पूरी दुनिया को दी है। तो ये जब सर, चक, चक्कर पूरा सर्कल लगाता है तो एक साल होता है। कितना होता है? तीन सौ पैंसठ बोलते हैं, लेकिन एग्जैक्ट है वो तीन सौ साठ दिन, थोड़ा सा उन्होंने डिफरेंस कर दिए। तो जब हम एक चक्कर पूरा लगाते हैं तो साइंटिफिकली है ना कि जब धरती का एक पूरा चक्कर लगाएगा तो नया साल होना चाहिए, कि कभी भी बीच में उठा के दे दिए। दूसरा क्या होता है कि हमारे उसमें नए साल में किया गया जाता है नौ दिन का उपवास, चैत्र की उपवास रखते हैं ना सब लोग, ज़्यादातर लोग। उस दिन क्या होता है कि नया साल आ रहा है तो हम लोग व्रत करें, मन को मतलब अध्यात्म से अंदर से क्लीननेस आए, और दिया जलाते हैं हम लोग, ठीक है। फिर हमारे यहाँ फसलें कट के आ जाती है तो किसानों का पैसा भी बहुत अच्छा हो जाता है। आ, सब चीज़ें बसंत ऋतु हो जाती है, सब चीज़ें हरियाली और सब ऐसी छा जाती है। देखते हैं आप, एकदम सूखा रहता है ठंड में, सब सुस्त रहते हैं, लेकिन जैसे ही मार्च आता है तो चारों तरफ मतलब उजाला ही हो जाता है। तो कितना साइंटिफिकली, कितना एग्जैक्ट कैलकुलेशन के साथ हमारा नया साल बनता है। तो आपसे हमारा नया साल कब से स्टार्ट होता है? हाँ, चैत्र से या मार्च से, ठीक है। तो हमको ये समझने की ज़रूरत है क्या। और अब उसमें उनने क्या किए, संडे मंडे ट्यूसडे तो कॉपी कैट कर दिए सिर्फ, क्योंकि हमारा तो पाँच हज़ार साल से पुराना है, इनका अठारह सौ साल पहले कैलेंडर बना है। कितने साल, अगर दो हज़ार वो मान लो तो दो हज़ार तेईस साल पहले बना है, ठीक है। तो उससे जस्ट कॉपी करके इनने हमारे आ, हमारे यहाँ सोमवार, बृहस्पतिवार, रविवार, ये सब नाम थे ना, उसको इनने जस्ट कॉपी कैट कर दिए। क्योंकि देखिए हमारी जो ऋग्वेद में हजारों साल, पाँच हज़ार, सबसे दुनिया का सबसे पुरानी ऋचाएं या वेद माना जाता है, मतलब धार्मिक ग्रंथ माना जाता है ऋग्वेद, मानते हैं ना आप चीज़, आप गूगल में डाल के देख लेना। तो ये तो हमारे हजारों साल पहले इसका पूरा वर्णन है। तो हम हमारी कॉपी कैट की हुई है ना ये चीज़ें। तो हमने पूरी दुनिया को क्या क्या दी, क्या दिए हैं? जीरो दिए हैं, ट्रिग्नोमेट्री दिए हैं, ज्योमेट्री दिए हैं। हमने पूरी दुनिया को क्या दिए हैं? संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेनसडे, नया साल। तो आपको प्राउड फील होना चाहिए ना कि हमने सब कुछ दिए। और अगर गणित हट जाए, जीरो हट जाए, तो साइंस मुंह के बल गिर जाएगा। इसलिए हमको ये समझना पड़ेगा कि हम लोगों को हमारी संस्कृति में प्राउड फील होना चाहिए। मैं बार बार इसलिए बोलूँगा क्योंकि तन समर्पित, मन समर्पित और ये जीवन समर्पित, तन समर्पित, मन समर्पित और ये जीवन समर्पित, चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दूँ। स्वप्न अर्पित, प्रश्न अर्पित और ये क्षण क्षण समर्पित, चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दूँ। क्योंकि इस भारत देश ने हमें बहुत कुछ दिया है। तो हमें अपने ईश्वर के साथ साथ हमें भारत भक्ति या देशभक्ति होना चाहिए, क्योंकि अगर देश ही नहीं रहेगा तो हम लोग नहीं रहेंगे। और हमारा देश तो proud to be an feeling होनी चाहिए। तो बार बार कहूँगा, आप जिस फील्ड में भी जाइए, अपने देश को हमेशा आगे रख के काम कीजिए, उसको विश्व गुरु बनाइए, आने वाली पीढ़ी हमारी मजबूत हो, ठीक है। एक बहुत अच्छा एक एक और मैं कविता के साथ फिर आपको आगे ले जाऊँगा। हमारे यहाँ बहुत अच्छी कविता, जैसे स्वयं का तत्व, स्वयं का तत्व मतलब कि हम आज़ाद तो हो सके लेकिन स्वतंत्र हुए हैं क्या? अभी भी हमारी चीज़ों को बहुत सारी चीज़ों ने दिमाग में भर के रखा, लेकिन हमारे शुरू से हमारे हृदय में स्वयं का तत्व है। और कैसे है, ये श्लोक के साथ है बहुत अच्छा कि हिमालय के आंगन में प्रथम, हिमालय के आंगन में प्रथम उसे किरणों का दे उपहार। ये भारत के बारे में, गरिमा के बारे में बताया गया है कि हिमालय के आंगन में प्रथम उसे किरणों का दे उपहार, हूसा ने हंस अभिनंदन किया और पहनाया हीरा खार। जगे हम लगे जगाने विश्व, जगे हम लगे जगाने विश्व, लोक में फिर फैला आलोक, व्युत्तम पुंज हुआ तब नष्ट, निखिल संस्कृति उठी अशोक। तो हमने ऐसे पूरी दुनिया को मार्गदर्शन दिए हैं और पूरी दुनिया में निखिल संस्कृति को अशोक किए हैं, है ना। तो आप लोग समझ गए। अब आपको मैं आगे अपना खेत का भ्रमण कराता हूँ कि हम कैसे करते हैं। बेसिक चीज़ें आप लोग समझ गए हैं। ये देखिए हमारा ये बना हुआ है, इसमें हम लोग पंचगव, अभी तो स्प्रे हो चुका है, पंचगव या जीवा अमृत या अमृत पानी, ये सबका हम इसमें उपयोग करते हैं। टंकी के बिना हम इसमें करते हैं। ये पेड़ों की हमारे को नेचुरल छाँव मिल जाती है, क्योंकि सूक्ष्म जीवों को क्लोरोफिल नहीं होता तो उनको धूप नहीं लगना चाहिए, तो ये नेचुरल छाँव मिल जाती है। और जब बहुत ज़्यादा धूप ऐसा लगता है हल्की फुल्की आ रही है तो हम उसको ढक देते हैं। इसमें हमारा लगभग दो हज़ार से ऊपर लीटर का, सॉरी पाँच हज़ार लीटर का करीब हमारा ये बन जाता है, जो हमारी लगभग पच्चीस एकड़ में स्प्रे हो जाता है। तो इसका हम उपयोग करते हैं। अब आगे आपको देखिए, थोड़ा सा साइड दीजिए, मैं आपको और जगह बताता हूँ। आइए, ये देखिए मधुमक्खी के घर बने हुए हैं छोटे छोटे, देख रहे हैं अच्छे सारे आपको। तो ये छोटी मक्खियाँ होती है मधुमक्खी, इनका शहद भी अमृत जैसा होता है। और कहते हैं जब मधुमक्खी फूल को चूसती है तो अगर आपकी दो लौकी आना तो ऑटोमेटिक चार लौकी आएगी, आपका दो, दो फल आने तो चार फल आएंगे। और जो कहते हैं जिस दिन मधुमक्खी दुनिया से ख़त्म हो जाएगी, बाहर दुनिया ख़त्म हो जाएगी। तो मधुमक्खी फोटोसिंथेसिस से लेके हर चीज़ के लिए नंबर चीज़ है। तो हम यहाँ पे बहुत सारी मधुमक्खी पाले, लेकिन हम शहद नहीं निकालते, क्योंकि देखिए मैं जैन धर्म का हूँ, तो इसमें निकालने से क्या होता है उनका शांत हो जाती है, तो वापस ये लोग खुद ही पी लेती हैं। लेकिन हमने सिर्फ प्रकृति के इससे इनको रखे हुए हैं। देखिए कितनी छोटी छोटी मधुमक्खियाँ हैं यहाँ पे, कितने अच्छे से देखिए ये परागण कर रही है पूरे फूलों को और सबका, और यहाँ पे स्वस्थ हैं। तो ऐसे हम लोगों ने पंद्रह बीस यहाँ पे ये लगा के रखे हैं, लेकिन इसका हम उपयोग नहीं करते शहद का। शहद बहुत अच्छा होता है। एक बार हमने शहद निकाले थे, बहुत सारी मधुमक्खी मर गई, तो मेरा दिल मेरे को अच्छा नहीं लगा, तो मैंने फिर अब उसको हम नहीं करते। अब आइए हम आपको और चीज़ दिखाते हैं, देखना आगे पीछे देखना आप लोग। तो यहाँ पे ये जितने भी आपको कृषि यंत्र दिख रहे हैं, ये दिख रहा है आपको कृषि यंत्र जितने भी, तो ये पूरे बैलगाड़ी से चलने वाले हैं और कुछ हाथ से चलने वाले हैं। अब ये देखिए ये इतना ज़्यादा फैल जाएगा तो ये कितना ज़्यादा स्प्रे कर पाएगा। यहाँ से हम बटन दब, ये सूर्य से चार्ज हो रहा है, ऊपर सोलर पैनल लगे देखिए आप, ठीक है। अभी हमने बटन दबाए तो ये लाइट भी चालू हो जाती है इसमें, और ये देखिए ये चार्ज हो चार्ज होके ये आवाज़ आ रही है आपको, ये कोई कनेक्शन नहीं है इसका ये, और बहुत तेज से स्प्रे करता है। अभी इसमें पानी नहीं है, नहीं तो पानी से और एक मतलब एक दिन में दस से बारह एकड़ तक स्प्रे आराम से हो सकता है। और ये लोहे का है, तो इसमें पानी में भी चल जाएगा, कहीं फंसेगा नहीं। एक बैल भी आराम से चला सकता है, दो बैल भी चला सकते हैं और बहुत हल्का है। बैलों को सिर्फ बीस हॉर्स पावर की ताकत लगेगी, उसमें अगर सौ हॉर्स पावर की होती है तो सिर्फ बीस की लगेगी, तो उनको तकलीफ भी नहीं होगी। तो ये पूरा हमारा है। इसके अलावा जितनी भी मशीनें दिख रही है, बोनी से लेके सब कुछ बहुत अच्छे से कर सकते हैं, क्योंकि देखिए भारत में पंचानवे परसेंट किसान पाँच एकड़ से नीचे के हैं, तो वो मेहनत कर सकते हैं। आप सोचिए उनके पास अगर खुद का बीज होगा, खुद की खाद होगी, उर्जत मिट्टी उत्तम स्वास्थ्य, उनको कभी कोई लागत भी नहीं आएगी। चार एकड़ के किसान को भी आज की रेट में चालीस हज़ार पचास हज़ार की लागत आती है और उनकी फसल खराब हो जाए तो क्या होता है, आज की रेट में वो आत्महत्या करते हैं। लेकिन इस तरीके की खेती करेंगे तो बीज मजबूत है, लागत कम आएगी तो बहुत मजबूत होगी। अब आगे आइए, मैं आपको घुमाता हूँ। यहाँ पे चारों तरफ देख रहे हैं आप, चंदन से लेके औषधीय गुण, सर्पगंधा से लेके नक्षत्र वाटिका से लेके ये लक्ष्मी जी का पेड़ है कॉर्नर में, ईशान कोण में, ये पूरे लगे हुए हैं। अब आप लोग यहाँ पे देखिए, ये देखिए, ये यहाँ पे आपको ये चालियाँ दिख रही है, ये जितना भी पानी आता है ये इसमें स्टोर होता है। देखिए यहाँ पे आके पूरा पानी यहाँ पे स्टोर होता है। इसके अलावा खपरे का, बरसात का जितना पानी है यहाँ जाके स्टोर होता है। और यहाँ से हमने नीचे से देखिए एक पाइप दिए हैं और ये देखिए टंकी पे इसके अंदर स्टॉक हो जाता है। ये दिख रहा है आपको, ये पूरा पानी का स्टॉकिंग कहाँ हो जाती है हमारी, ये लगभग पच्चीस फीट गहरा है। तो इस पानी के स्टॉकिंग से हम लोग ये फसल तो बरसात से हमें मिल जाती है और गेहूं की फसल के लिए पूरा पानी हमारा उपयोग हो जाता है। मतलब ये वाटर हार्वेस्टिंग का बहुत अच्छा तरीका है। और ऐसे हमने आगे एकदम देसी वाले छोटे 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 हमने गड्ढे किए हैं, लगभग उसका साइज है पंद्रह बाय पंद्रह का और गहराई है उसकी मुश्किल से दस फीट। ऐसे आठ हमने वो बनाए हैं। फिर छोटे छोटे हमने तालाब बनाए हैं लगभग चार, ऐसे टोटल मिला के हमारे चौदह। ये वाटर हार्वेस्टिंग का बहुत अच्छा सिस्टम है जो हमारी दो फसल देती है। गर्मी में हमको पानी की व्यवस्था भी हो जाती है। यहाँ आप देखेंगे तो पूरा हमारा आम, संतरा, मौसम्बी का पूरा बगीचा है। तो आप लोग देखेंगे कि वाटर हार्वेस्टिंग की कितनी उन्नत तरीका और एक एक बूंद हम रिजर्व करते हैं। क्या करते हैं, क्योंकि ड्राई एरिया, ड्राई एरिया के लिए इतनी ज़बरदस्त सिस्टम है ये। आइए हम आपको दिखाते हैं, थोड़ा आराम आराम से आप लोग नीचे देखते हुए आइए, मैं आपको दिखाता हूँ। और आपको दिखेगा तो हमारे चारों तरफ आपको पेड़ मिलेगा। अभी क्या होता है कि लोग पेड़ नहीं लगाते हैं, हमारे हमारे पूरे खेतों में आपको चारों तरफ क्या मिलेंगे, पेड़ मिलेंगे। ये देखिए आपको यहाँ पे ये दिख रहा है एक छोटा सा पॉन्ड जैसा आपको दिख रहा है ये, इसमें भी हमने पूरे कमल के बीज डाले हैं, कमल कट्टे डाले हैं। अभी कुछ दिन बाद यहाँ पूरे कमल उग जाएंगे। अब ये जो दिख रहा है ये वाटर हार्वेस्ट, इसकी खुदाई में जो पत्थर और जो निकले उससे हमने ये गौशाला बनाए। और ये आगे भी आपको ये सब चीज़ें दिख रही है, ये सब हमारे बैलों से चलने वाले वो हैं। अब देखिए ये जो इस इस पूरे इसका जो पानी है इस, इससे आके इसमें जाता है, आपको दिख रहा है ये।
वाटर की स्टॉकिंग भी होती है इसमें हमारी, और इसको हमने फाड़ी से जोड़ाई की है। किससे जोड़ाई? जो गड्ढे से हमारी फाड़ी निकली, इसलिए हमको कोई लागत नहीं लगी। इससे हमने इसकी जोड़ाई करके ये भी लगभग पच्चीस फीट गहरा है। अब इसी पत्थरों से हमने देखिए गौशाला बनाई पूरी। देखिए आपको देख रहे हैं छोटी छोटी फाड़ियाँ, पत्थर, चट्टान क्या कहते हैं आप लोग, ये देखिए ये हमारी पूरी गौशाला बनी है। इसका भी एक एक इंच पानी हमारा, मतलब हमारा एक बूंद पानी भी हम वेस्ट नहीं करते। इसका भी पूरा पानी हमारा कहाँ जाता है? उसमें जाता है, इसका भी जाता है, और जो पानी का रिजर्वेशन है वो भी इससे होता है। तो आप देख सकते हैं कि आम के भी आम, गुठलियों के भी दाम, मतलब कि हमारी जो खुदाई से पत्थर निकला उससे हमने ईंट का उपयोग करके ऐसा बना लिए, मिट्टी की जोड़ाई करके बना ली, थोड़ी बहुत सीमेंट आ गई तो हमने बाद में सीमेंट जोड़ दी, नहीं तो ज़्यादातर जोड़ाई इसमें मिट्टी की है। आप नॉर्मल जो मिट्टी निकलती है ना उसको गोबर में मिला के भी जोड़ाई कर सकते हैं। तो ये हमारा दूसरा तरीका है। अब बाजू में भी आप देखेंगे तो ये हमारी पूरी गौ माता यहाँ रहती है, उधर हमारे बैल और गौ माता आती हैं। देखिए कितना सुंदर है ये, बनने में भी कितना सस्ते में बन गया है। और चूंकि हम टीन इसलिए नहीं लगाते, सीमेंट शीट या इसका उपयोग इसलिए करते कि टीन तपती है हमारी गौ माता को इतनी ज़्यादा कर, क्योंकि हमारा वैसे ही गर्म देश है और ये एरिया वैसे ही मतलब बहुत गर्म तो नहीं है लेकिन गर्म, लेकिन टीन में वो जस्ट मल्टीप्लाई बाई टू हो जाता है। तो जब अगर गौ हमारी माता है तो हमको हमको हमारी माँ समान रखना चाहिए। हम उनको बांध के भी नहीं रखते हैं, उनको हम यहाँ छोड़ देते हैं, विचरण करके यहाँ पे कर देते, क्योंकि थोड़ा सा जंगल का एरिया है, चीता शेर का डर रहता है यहाँ पे, इसलिए थोड़ा सा हम यहाँ पे रखते हैं। तो देखिए आपने देखिए बाजू वाला भी सेम ऐसे ही बना हुआ है। तो पानी के एक एक बूंद का हम लोग कैसे यूटिलाइजेशन करते हैं या कैसे उपयोग करते हैं वो आप देख सकते हैं। एक बहुत अच्छा हम लोगों ने सिस्टम बनाया है। एक परिवार अगर इस तरीके से अपने चाहे किचन गार्डन में, चाहे टेरेस गार्डन में, या फिर यहाँ पे इस तरीके का सिस्टम बना ले। आप लोग ये देख रहे हैं ये वाला सिस्टम, इसमें एक परिवार साल भर तक सब्जी खा सकता है। कितने साल तक? हाँ, जैसे इसमें देखिए यहाँ पे चारों तरफ हमने पपीता लगाए हुए हैं। अब इसमें देखिए आप टोटल गिनेंगे तो बीच में हम लोग केला लगाते हैं। केले का पेड़ बड़ा प्योर होता है और अभी तो उसमें केले की जगह हमने दूसरा लगा के रखे हैं, बड़ी बीच में केला लगता है, फिर इसमें हमारी पूरी सब्जियां लगती हैं। इसे टोटल आप गिनेंगे तो एक दो तीन चार पाँच छः, मतलब आठ और चार बारह, और एक बीच में एक वो है, बारह तरीके की सब्जी आप उपयोग कर सकते हैं। तो इस तरीके की मुश्किल से इस इस, इस एरिया ने जगह ली होगी मुश्किल से चार दो हज़ार स्क्वायर फीट भी नहीं, लेकिन देखिए इसमें आप साल भर सब्जी खा सकते हैं, साल भर सब्जी का उपयोग हो सकता है। अभी इसको हमने बीज रोपा डालें क्योंकि पूरी फसल फिर से हमारी लगी हुई है, तो इसमें धनिया, पालक, मूली, हर तरीके की आप सब्जी लगा सकते हो। और एक परिवार कितने साल तक खा सकता है?
एक साल।
एक साल तक, क्योंकि आज सबसे ज़्यादा जहरीली सब्जियां आ रही हैं। तो ये एक मॉडल बना हुआ है। आजू बाजू आपको वाटर हार्वेस्टिंग का दिख ही रहा है, बहुत अच्छा इसमें
किचन गार्डन, nutritional garden, kitchen garden, इस टाइप से बोलते हैं इनको, अलग अलग।
ये परफेक्ट मॉडल है। ऐसे करके हमको मतलब इंद्रधनुष जैसा सर्कल बनाना है इसमें, तो आप इतने अच्छे तरीके से इसमें आप उपयोग कर सकते हैं कि आपको मज़ा आ जाएगा।
चलिए अब आगे मैं आपको देसी बीज का उपयोग दिखाता हूँ। पीछे हमारा पूरा सागौन का और खमीर का जंगल है, वाइट टिक का, बहुत ज़बरदस्त जंगल बना है। तो हम लोगों ने पूरे पेड़ों का भी उपयोग किए हैं। सामने देखिए वो जो बोरियाँ दिख रही है उसमें चूना है, ठीक है। तो आगे मैं आपको बताऊंगा चूने का उपयोग हम क्या कर रहे हैं। आइए, ये देखिए ये हमारे बैल हैं, इनसे हम खेती करते हैं। वो जो टंकी दिख रही है उसमें हमने पंचगव बनाए। क्या बनाए हैं? पंचगव। और ये हमारी खाद बन रही है। जितने भी गोबर की स्टॉकिंग होती है हम इसको ये देखिए छाँव में रखें। ऑलरेडी पेड़ों की छाँव है यहाँ पे, इसके अलावा हमने हरी नेट की इसमें छाँव दिए हैं। और छाँव के अलावा हमने इसमें क्या किए हैं कि जो घास भूस पत्ते हैं उसको भी साथ में हमने डाल दिए हैं। अब इसमें हम लोग क्या करते हैं, जो हमने वहाँ पंचगव या जीवामृत या आ, किसी भी प्रकार का हमने जो गोबर गौमूत्र से लिक्विड बनाए हैं उसको हम क्या करते हैं, ऐसे छेद करते हैं इसमें अच्छे सारे और डाल देते हैं। फिर अगले हफ्ते इसको हम ऐसे पलटा देते हैं, जिसको आप घन जीवामृत कहते हैं, ठीक है। इसको पलटाए, फिर हमने छेद किए, फिर पचास लीटर इसमें स्प्रे किए, तो क्या होता है वो करोड़ों जीवाणु उसको खाना चालू कर देते हैं, ठीक है। करोड़ों जीवाणु उसको खाना चालू कर देते हैं। फिर एक हफ्ते पलटाते हैं, तीन बार पलटाते हैं, सात चौदह इक्कीस, सेवन फोर्टीन ट्वेंटी वन, और अट्ठाईसवें दिन इसको बोरियों में भर के रख लेते हैं। क्या कर लेते हैं, ये दही का जावण है, मतलब ये केचो खाद से टेन टाइम्स ज़्यादा शक्तिशाली है, कोडिंग के साथ बता रहा हूँ, दस गुना ज़्यादा। और ये जीवो जीवस जीवनम को चरितार्थ करता है। क्या करता है, ये घास आज भी दिख रही है ना, सब गल जाएगी, अभी ताज़ा डली है ये। जो हमारी ये मक्का काटा था ये काटा था उसके लिए, इसमें मक्के की जड़ों में क्या माइक्रो राजा भी होता है, तो बहुत सारी चीज़ों का फ़ायदा मिलता है। अब इसको अगले हफ्ते फिर हम पलटा देंगे, मतलब इसको हम सड़ा के नहीं कर रहे हैं। हमारे गो एक ग्राम गोबर में साइंस कहता है कि अभी जो आधुनिक खोज हुई है तीस करोड़ जीवाणु पाए जाते हैं। कितने? एक ग्राम गोबर में कितने? तीस करोड़ जीवाणु। तो अब आप सोचिए कि जब ये हम इसको गुड़ खिला के, मतलब हमने क्या किए कि जीवामृत बनाए या गौ कृपा अमृत, जो भी चीज़ें हमने बनाए उसमें दस लीटर गोबर, दस लीटर गौमूत्र और गुड़ डाल दिए, तो वो उसमें बढ़ेंगे। आगे आपको बताऊंगा। तो समझ गए, हमने गोबर को इकट्ठा किए। अब इतना जो हमारा ये गोबर दिख रहा है इससे हम पाँच एकड़ खेती कर सकते हैं। कितनी? मतलब चार पाँच गाय के एक महीने के गोबर से ही, पंद्रह बीस दिन के गोबर से हम पाँच एकड़ खेती ज़बरदस्त कर सकते हैं। इसमें मतलब जो हमारी धरती को कहते हैं अठारह तत्व चाहिए, इसमें चौबीस तत्व है, मेरा मानना इससे ज़्यादा है, सब कुछ है इसमें। तो मैं आगे बताऊंगा। पहले हम ये टंकी में जैसे हम लोग ये बनाई आपको पहले दिखा देते हैं। देखिए आराम से आराम से, नहीं गौ माता कभी नहीं मारती है। ये हमारा पंचगव्य बना हुआ है। क्या बना हुआ है? इसको आप सूंघेंगे तो आपको बांस जैसी कुछ नहीं आएगी, बहुत अच्छे सिस्टम है ये। और ये जो आपको दिख रहा है पंचगव्य हमारे शास्त्रों की एक ऐसी चीज है जो दुनिया का एकमात्र ऐसा कंटेंट है जिसमें बारह परसेंट ऑर्गेनिक कार्बन पाया जाता है। कितना परसेंट? किसी भी दुनिया में नहीं पाया जाता। इसको कैसे बनाया जाता है इसको आप देखिए। हमारी बड़ी खेती इसलिए हम पंचगव्य बना सकते हैं, पंचगव्य नहीं भी बनाए तो आप गोबर गौमूत्र से बहुत अच्छी खेती कर सकते हैं। इसमें हम लोग क्या करते हैं, सौ किलो के लिए बता रहा हूँ जो पचास एकड़ के लिए हो जाता है। कितने एकड़ के लिए? हम लोग इसमें क्या करते हैं, अड़तालीस किलो गोबर लेते हैं। कितना लेते हैं? और दो किलो देसी गाय का घी लेते हैं। क्या लेते हैं?
और उस गोबर में जैसे हम आटा उसनते हैं ना, वैसे उस घी को डाल के मिला लेते हैं और उसको चौबीस घंटे के लिए मिनिमम या तीन दिन के लिए छोड़ सकते हैं। मिनिमम चौबीस घंटे बाद उसका उपयोग कर सकते हैं। जब आप उस गोबर को ऐसे मिला के, वो अड़तालीस किलो गोबर में दो किलो क्या मिला लेंगे आप, देसी घी, फिर उसको इसमें डाल देंगे, ब्रॉडकास्ट कर देंगे। इसके बाद इसमें आप चालीस लीटर गौमूत्र डालेंगे। क्या? गौमूत्र, गोबर ताज़ा डालना है। गौमूत्र जितना पुराना उतना ताकतवर, मतलब गौमूत्र कहते हैं ना, जैसे घी जितना पुराना आप रखेंगे उतना ताकतवर, वैसे ही गौमूत्र भी जितना आप सिर्फ छाँव में रखना है, आपको ये चीज़ का विशेष ध्यान रखना है। फिर चालीस लीटर इसमें हमने गौमूत्र डाले। अब इसमें हमने क्या किया, क्या किए, जैसे हम लोग पूजा में बनाते हैं ना पंचगव्य या जो भी हम बनाते हैं, उस, उस वही तरीका है कि हमने इसमें लिए पाँच लीटर दही। क्या लिए? पाँच लीटर दही में हमने ढाई सौ ग्राम शहद डाले। क्या डाले? शहद डाले और बारह केले लिए और उसको मैश करके उसमें डाल दिए और उसको फिर इसमें मिला के डाल दिए। फिर एक और चीज़ का उपयोग किया हमने, पाँच लीटर दूध लिए। क्या लिए? और उसमें हम लोगों ने पाँच नारियल पानी मिला दिए और फिर उसको इसमें डाल दिए और इसको हमने सुबह शाम ऐसे हिलाए और लगभग बारह दिन छोड़ दिए। बारह दिन बाद ये छः महीने तक उपयोग हो सकता है। कितने महीने तक? अब इसको हमने क्या किया, दो किलो लिए, एक पोटली में बांधे, सुतली कपड़े में, दो सौ लीटर टंकी में डुबाए, एक किलो गुड़ डाले और अब वो बन गया। और इसमें बारह परसेंट ऑर्गेनिक कार्बन है। दुनिया का कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जिसमें ऑर्गेनिक कार्बन सर इतना पाया जाता है, इसमें बारह परसेंट ऑर्गेनिक कार्बन पाया जाता है। अब आपको अगर हमारे बड़े किसान हैं इसलिए हम पंचगम पंच पंचगव्य बनाते हैं। सिंपल जीवामृत आप कैसे बनाएंगे? दस लीटर ताज़ा गोबर लेंगे आप। क्या लेंगे? दस लीटर दस लीटर गौमूत्र लेंगे। अब कोई भी बड़ा पेड़ जो पचास साल पुराना हो, पीपल का, बड़ का, नीम का, आम का, या जो अच्छी छाव देता वैसा पचास साल पुराना होना चाहिए। क्यों? क्योंकि पीपल के पेड़ में हंड्रेड परसेंट ऑक्सीजन निकलता है, प्राणवायु निकलती है। पीपल के पेड़ में पचासी टू नाइन्टी परसेंट, नीम के पेड़ में भी पचासी टू नाइन्टी परसेंट और आम के पेड़ में भी अस्सी टू नाइन्टी परसेंट ऑक्सीजन का प्रवाह होता है। तो जहाँ ऑक्सीजन का प्रवाह होता है वहाँ सूक्ष्म जीव मतलब गुड बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा होते हैं, जैसे माइक्रो राजा, आपका सूडोमोनास, आपका ट्राइकोडर्मा, आपका एक और क्या क्या हो जाएगा राइजोबियम, ये सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं। तो उसको हम कितना डालते हैं, एक मुट्ठी या दो मुट्ठी इसमें हमने डाल दिया। और उसके बाद हम क्या करेंगे, आ, हम बेसन की दाल नहीं डालते। क्यों? क्योंकि अगर सुबह की शाम दाल खाएंगे तो खट्टी हो जाती है ना और बास आने लगती है। तो हम उस सोचते हैं कि यार हम क्या क्या चीज़ डालें, क्योंकि गोबर के कंडे का पानी हम पी रहे हैं, हमारे शरीर में उपयोग कर सकते हैं। गौमूत्र तो दुनिया का सबसे शक्तिशाली डिटॉक्सीफाई, शरीर को शुद्ध करने वाला है, अमेरिका से पेटेंट मिल चुका है इसको। तीसरा मिट्टी, मिट्टी तो बचपन में खाते होंगे आप, छोटे होंगे तो बहुत मम्मी से पूछना बताएंगी वो खाए हों आपने, तो ये सब चीज़। लेकिन दाल अगर सुबह की शाम खा लो तो खट्टी पड़ जाती है और दिक्कत करती है, इसलिए हम दाल नहीं डालते इसमें। फिर इसमें हम गुड़ डाल सकते हैं दो किलो, गुड़ नहीं है तो कोई भी मीठा फल आपके यहाँ लगाओ पका वाला, क्योंकि उनको मोटा होने के लिए क्या चाहिए, वो चाहिए, और बाकी पानी मिला लेते हैं। चार दिन बाद वो तैयार हो जाता है। सुबह शाम उसको हिलाते हैं, जितने भी उसमें गैसेज हैं जो हार्मफुल गैसेज हैं वो निकल जाए। अब वो आपका शक्तिशाली हो गया। जब हम ज़मीन में स्प्रे करते हैं तो हमारे सूक्ष्म जीव सूक्ष्म जीव ज़मीन में आ जाते हैं, और गोबर और ये जो प्रोडक्ट होता है ये केचू के लिए गुलाब जामुन, रसगुल्ला या आइसक्रीम या जो जो आप लोगों को पसंद है वो धरती के केचुए के लिए होती है। अभी हम लोग केचुआ खाद बनाते हैं, हम ऑस्ट्रेलिया विदेश से केचुए ला रहे हैं छोटे छोटे साइज के, हमारे उसमें धरती वो बेवकूफ़ी है। धरती में नेचुरल केचुए होते हैं वाइट कलर के बड़े बड़े, जिसका नाम एपिटिक, बायोटिक, जियोटिक तीन प्रकार के होते हैं। जब धरती में ऑलरेडी हमारे ने दिया, हम काय को विदेशी केचुए ला रहे हैं छोटे छोटे लाल से, और उसको खरीद रहे हैं और मार रहे हैं। ये ये कितना आसान तरीका है बनाने का। तो हमको वो नेचुरल केचुए के लिए जब हम इसका स्प्रे करेंगे तो नेचुरल केचुए आएंगे, और नेचुरल केचुए क्या करते हैं, ऊपर आते हैं और नीचे जो धरती पंद्रह फीट जाता था ज़मीन में, पंद्रह फीट के नीचे मात्र चट्टान पाई जाती है। मात्र चट्टान क्यों बोलते हैं, क्योंकि उसमें एक सौ आठ तत्व होते हैं। कितने तत्व होते हैं? तो वो छोटा सा केचुआ ज़मीन में जाता है, उस चट्टान को खाता है और थोड़ा सा खा के ऊपर आता है और छोड़ देता है। तो उस एक सौ आठ तत्व हमारी ज़मीन को मिल गए। अब वो क्या कर रहा है, जैसे वो गड्ढा खोद के आया तो एक रसायन छोड़ता है तो गड्ढा पूरता नहीं है, फिर सेम उस गड्ढे से नहीं आता, फिर नए गड्ढे से, फिर उस गड्ढे से। बारह साल के जीवन में वो असंख्य मतलब करोड़ों गड्ढे करता है एक केचुआ। मतलब एक जीवन काल का केचुआ इतना काम करता है जितना पंद्रह दिन तक आपका ट्रैक्टर नॉन स्टॉप भी चले तो उतना नहीं कर सकता, उतना एक केचुआ करता है। तो वो केचुआ ऊपर आया नीचे गया, ऊपर आया नीचे गया, तो पूरे पोषण तत्व ऊपर छोड़ा। दूसरा वो क्या किया, आपकी ज़मीन में हजारों करोड़ों गड्ढे हो गए, भुरभुरी ज़मीन हो गई, तो बरसात का पानी पूरा नीचे जाएगा और वाटर लेवल बढ़ेगा। अगर ज़मीन का वाटर लेवल नॉर्मल है तो हमारी ज़मीन का पी एच ख़राब नहीं होगा, हमारी ज़मीन सबसे ज़्यादा शक्तिशाली रहेगी। और गोबर गोबर के डालने से और ये वाले घोल डालने से उनको शक्तिशाली बनेंगे और रेगुलर वो काम करेंगे। और आप सौ केचुए लीजिए और चुटकी भर यूरिया डालिए, दस सेकंड में वो मर जाएंगे पूरे सौ केचुए। कितना जहरीला है सोचिए, जिसको टच करते या छीलते ही वो मर जाते हैं। तो हम सोचिए, हम अगर एक एक चम्मच यूरिया नहीं पी सकते, इतना जहरीला होता है, तो हम अपनी धरती माता में डाल रहे हैं, स्टेरॉइड डाल रहे हैं, तो ये गलत चीज़ है। तो ये वो तरीका है जिससे हम कर सकते हैं। अब इस घोल को थोड़ा सा साइड दीजिए आप लोग। इसी घोल को आप क्या करते हैं, इस घोल को हमने, ये जो घोल बना इसको छान के हमने लिए पचास लीटर ये घोल इसमें डाल दिए। अब उसमें एक ग्राम में तीस करोड़ जीवाणु थे, गुड़ खा के वो अरबों खरबों हो गए। अब वो करोड़ों जीवाणु इसको खाना चालू कर दिए, सड़ा नहीं रहे, इसको खा रहे हैं। अब खाने के बाद क्या होता है, जीवो जीवस जीवना, मतलब करोड़ों जीव उसको खा रहे हैं। फिर एक हफ्ते में वो पूरा ऊपर का एरिया खा लेंगे। अब इसको हम सड़ाएंगे नहीं, फिर से ऑक्सीजन देंगे, इसको ऐसे पलटाएंगे, पलटाए, फिर इसमें ऑक्सीजन लेवल बढ़ा, फिर इसमें उनने पचास लीटर वो ड्रॉप डाल दिए, फिर तीसरी बार हमने डाले और अट्ठाईस दिन बाद उसको बोरियों में भर के एक साल तक रख लिए, एक साल तक ख़राब नहीं होता है। और ये दही का जामण होता है। दस लीटर दूध में अगर आपने एक चम्मच दही डाले तो क्या होगा, पूरा दही बन जाएगा ना, तो उसको जामण कहते हैं। ये गोबर हम जहाँ फेंकेंगे वो बीस बाई बीस के एरिया में क्या फैल जाएंगे करोड़ों जीवाणु और काम करना चालू कर देंगे। लेकिन हमें कब फेंकना है? जब फसल ऊंची हो या छाव हो या जब पानी दे के रखें, मतलब धूप डायरेक्ट नहीं पड़ना चाहिए। धूप डायरेक्ट पड़ेगी तो वो जीवाणु मर जाते हैं, या फिर चारों तरफ अगर पेड़ लगे तो पेड़ों की छाँव में जाके छुप जाएंगे वो, क्योंकि उनको क्या चाहिए? छाँव। लेकिन हमने अब क्या कर दिया, चारों तरफ के पेड़ काट दिए। हमारे खेत में दिख रहा है आपको चारों तरफ, हर जगह आप देखेंगे तो चारों तरफ पेड़ देखेंगे। हमको फसल में कोई नुकसान नहीं है, फायदा होता है उल्टा। जो हम चारों तरफ पेड़ लगाते हैं ये प्रकृति खेती की बेस है। और चारों तरफ पेड़ लगाने से क्या होता है, उसकी जो पत्तियां गिरती हैं तो खाद बनती है, सूक्ष्म जीवाणु को रहने की जगह देती है। इसके अलावा इसको मैं बुढ़ापे का पेंशन कहता हूँ कि अगर आज आपने कोई पेड़ लगाए तो दस से बारह साल बाद वो फल देगा, तो आपको पैसा भी मिलेगा। उसके अलावा दूसरे जो उड़ के शत्रु बीज या वो जो गद्दी खरपतवार आते हैं वो भी रोकेगा। पाला पड़ता है तो पूरी फसलें खराब हो जाती है, तो पाला भी नहीं पड़ने देंगे ये पेड़। मतलब इसके इतने ज़्यादा फायदे हैं कि आप सोच नहीं सकते। आम के भी आम और गुठलियों के भी दाम। लेकिन लोगों ने क्या लंबा खेत हो, एक सा खेत हो, एक से कोई फसल लगा दो और क्लियर कर दो, ऐसा नहीं करना चाहिए। अलग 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 विविधता की फसलें हमें लेना चाहिए। तो ये तरीका सबसे ज़बरदस्त है। इसमें ना आपको उस तरीके केचुआ खाद टाइप ऐसे नेट लाना है, ना कोई शेड बनाना है, ना मार्केट से केचुआ खरीद के लाना, वो बनता भी तीन महीने में है, उसमें शीशा भी पाया जाता है और केचुए फिर मर जाते हैं, फिर नए केचुए लाओ, वो तो बेवकूफ़ बनाने की मशीन है। ये जो हमारे शास्त्रों में लिखा है जीवो जीवस जीवनम, मतलब जो हमारे शरीर में करोड़ों जीवाणु काम कर रहे हैं वो वो वातावरण में अठहत्तर पॉइंट छह परसेंट नाइट्रोजन है, तो प्रकृति ने कितना नाइट्रोजन दिया भर भर के, और इस सूक्ष्म जीवाणु वहाँ से खींच के दे सकते हैं। आप पहली बरसात की जो खुशबू आती है एक्टिनोमाइसिटीज जीवाणु होता है उससे आती है। बरसात में नहीं होती कितनी सुंदर खुशबू। इस खाद को जब आप उठा के सूंघेंगे, अभी तो ये ताज़ा है, तो इतनी सुंदर खुशबू आती है। पिछले वाले उसमें जो बच्चे लोग आए थे ना, कैसी खुशबू आ रही थी खाद में, और आपको मतलब ऐसा नहीं लगेगा। और किसानों को सबसे ज़्यादा किसने बर्बाद किया है? गूढ़ा खाद, जो गड्ढा खोद के गोबर डालते हैं ना, वो इतनी गंदी लगती है कि मैं भी टच करूँ तो मेरे को उल्टी आ जाए। लेकिन ये खाद जो बनती है इतनी अच्छी लगती है, सोंधी मिट्टी टाइप, आप उठा के मतलब आपको बिल्कुल गंदगी नहीं लगेगी। नहीं तो आप गोबर के नाम से वो करते हो ना, उसको उठा के सब बच्चों ने उठाए थे वहाँ वाले खेत में आए थे जब, तो इतना ज़बरदस्त वो खाद बनती है। और उस खाद को जब हम उस खाद में, और देखिए क्या क्या पाया जाता है उस खाद में, इस खाद में क्रूड फाइबर पाया जाता है। क्या पाया जाता है? जैसे अगर हम सिर्फ रोटी रोटी खाएं या हम सिर्फ क्या कहते हैं अचार या कुछ ऐसी चूड़ा सेव ये सब खाएं, तो हम लोग खाना नहीं पचा पाएंगे। हमको हरी सब्जी के रेशे चाहिए या आ, सब्जियों के रेशे चाहिए। ये रेशे क्या करते हैं? खाना को पचाने का काम, एंजाइम्स का काम करते हैं। तो जे उसी तरीके से ये हमारी धरती माता का हाजमा को क्या करती है? ठीक करती है। इसमें क्रूड प्रोटीन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? प्रोटीन से क्या बनती है? मसल्स। सब लोग जानते हैं, हम लोग पहलवानी करते थे इसलिए हमको पता है प्रोटीन होता है। तो हमारी धरती की मसल्स को भी क्या करती है ये, हम देखो बहुत सिंपल लॉजिक से सोच रहे हैं, हम ज़्यादा साइंटिफिकली भी मैं आपको बताऊंगा। फिर इसमें क्या पाए जाते हैं?
इसमें पाया जाता है सेलुलोज और हेमी सेलुलोज, मतलब एक तरीके से कार्बोहाइड्रेट्स, और उसको कार्बोहाइड्रेट जब गल के ग्लूकोज बनता है तो हमको एनर्जी मिलती है। तो इसमें नेचुरली वो चीज़ें पाई जाती है। तो हमारी धरती को क्या देगी एनर्जी, मतलब ये धरती माता का कंप्लीट फूड है। धरती माता, जीवाणु और केचुओं का ये कंप्लीट फूड है। अब इसमें लगभग चौबीस प्रकार के तत्व पाए जाते हैं, जैसे नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, पोटास, सिल्वर, आपका जिंक, लगभग मतलब जितने भी सूक्ष्म जीव हैं, मतलब सॉरी जो चौबीस तरीके के तत्व, हमारी जमीन को अठारह चाहिए, इसमें पूरे चौबीस पाए जाते हैं। आयरन, जिंक, कैल्शियम, मैग्नीशियम सब पाया जाता है इसमें। फिर इसमें क्या पाए जाते हैं, सूक्ष्म जीव, जैसे rhizobium, actinomycetes, lactobacillus, bacillus cereus, bacillus subtilis, aspergillus, जैसे वो फफूंद, वो सब कुछ इसमें पाए जाते हैं, ट्राइकोडर्मा, माइक्रोराइजा, ये सब पाए जाते हैं। अब क्या होता है कि जब ये नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, सूक्ष्म जीव एक दूसरे से मिश्रण करते हैं तो पादप वृद्धि कारण हार्मोन्स या ग्रोथ प्रमोटर हार्मोन्स का डेवलपमेंट होता है, जो उसका मुख्य है ऑक्सिन, जो पूरा बेसिक है इन चीज़ों का, इसमें नेचुरली पैदा होता है। फिर इसमें साइटोकाइनिन होता है, इसमें आपका क्या कहते हैं इंडोल एसिड एक एसिड होता है, इसमें नेचुरली पैदा, जिब्रेलिक एसिड होता है, मतलब नेचुरली पैदा होता है। अभी ग्रोथ प्रमोट हार्मोन्स रोकने के लिए हम प्रकृति से खिलवाड़ करते हैं, इसमें नेचुरल उसकी बेसिक चीज़ें पैदा होती है। इसलिए हमारे पेड़ इतने मजबूत हो सकते हैं। हमें प्रति एकड़ पहली बार जो खेती कर रहा है, इसको बोरियां भर के रख लीजिए, पहली बार हमको पानी देने के बाद हमने फसल बो दी, कोई भी पौधे को सबसे कम पोषण लगाते समय होता है और सबसे ज़्यादा पोषण ज़्यादा की जरूरत कब होती है, जब उसमें फूल और फल आते हैं। तो जैसे आपने लगाया थोड़ा सा गेहूं होगा, आप गोबर डाल दीजिए पाँच सौ किलो एक एकड़ में, कितना डाल दीजिए। फिर जैसे हमारा बड़ा हुआ थोड़ा सा एक सवा महीने का, फिर पाँच सौ किलो डाल दीजिए। और तीसरी बार जब फूल आने लगे जब पाँच सौ किलो डाल दीजिए। आपको इतनी अच्छी पैदावार मिलेगी जो रासायनिक खेती में मिलती उतनी ही पैदावार, लेकिन उसके लिए शर्त क्या, हमें गोबर सिर्फ डेढ़ टन के साइंटिफिकली फैट के साथ कूड़ा खाद हमें चाहिए दस टन। कितना चाहिए? केचुआ खाद चाहिए पांच टन, लेकिन ये डेढ़ टन। और ये ये स्टेरॉइड लेंगे तो शरीर मजबूत होने, लेकिन देसी घी खाने का कहते हैं ना, अभी देसी घी खाओगे तो बुढ़ापे में गोड़े चलेंगे। बूढ़े बुढ़ापे में नानी जी लोग कहती थी, हमारी दादी लोग, कि घुटने चलेंगे, मतलब अगर आप देसी घी खाओगे, अभी दूसरा घी खाओगे तो हार्ट अटैक भी आएगा, मोटे भी होंगे, लेकिन देसी घी से हड्डियां मजबूत होती है। तो यही है, ये देसी घी है, समझ लीजिए आप। जब इसको हम धरती में डालेंगे तो चार पांच साल बाद आप धरती में कुछ भी नहीं डालोगे ना तो आपको पैदावार मिलेगी। क्यों? क्योंकि नेचुरली इसका ऑर्गेनिक कार्बन बढ़ाएगी, इतनी शक्तिशाली ये हो जाएगी। फिर हमको तीन साल बाद इसको सिर्फ पाँच सौ किलो डालना है प्रति एकड़। कितना डालना है? जो हमारी एक गौ माता एक महीने में दे देती है। तो इतना अच्छा तरीका है, लेकिन सबसे मेन है कि हमको गोबर खाद डालना ही होगा, और उसके लिए हमें क्या रखना होगा, गाय। गाय नहीं है तो आप ऑर्गेनिक खेती फार्मिंग या नेचुरल फार्मिंग कर ही नहीं सकते, आप हट जाना। कोई कितनी भी दवाई बेच दे, कुछ भी कर दे, वो फैल है। पिछले बीस साल से ऑर्गेनिक चल रहा है, अब नेचुरल ही सही है। और नेचुरल किससे हो सकती है? हमारी गौ माता से, जो हमारे पूर्वज लोग करते थे। और ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, हमारे शास्त्र बोल रहे हैं। तो ये हमारी बहुत बेसिक चीज़ है, इसको हमको समझना है। नेचुरली आपने कुछ हद तक समझ लिए होंगे इस चीज़ को। अब आगे थोड़ा सा हम और चलते हैं।
तो हम पेड़ों के चारों तरफ औषधि और नक्ष मतलब नक्षत्र वाटिका के साथ साथ हम लोग, जैसे आप लोगों ने सुने होंगे ग्रीन मैन्योर खाद, आप लोगों ने सुने कि अब मुझे बताइए कि एक छोटा किसान अगर ढेंचा या सनई बो दे तो उसको पानी भी देना, खर्चा कितना है।
हाँ।
अगर हम मेड़ों मेड़ों में उससे डबल जिसके अंदर नाइट्रोजन हो ग्लिसीडिया लगा दें, जिसको गिरीपुष्प कहते हैं, क्या कहते हैं, उसमें पच्चीस से तीस किलो ग्रीन मैन्योर निकलता है एक पेड़ से। उसको कुछ नहीं करना, काटना और बिछा दो आप, वो नेचुरली हमारी ज़मीन पे अच्छा दान या मल्चिंग कर देगा नेचुरल। दूसरा, उसमें इतनी ज़्यादा मात्रा में नाइट्रोजन होता है, मतलब प्रति पौधा टू पॉइंट थ्री परसेंट लगभग नाइट्रोजन होता है उसमें, इतनी ज़्यादा मात्रा में नाइट्रोजन होता है। और दूसरे मिनरल्स भी होते हैं। उसकी एक और फ़ायदा है कि जब वो पेड़ लगा रहता है और उसके नीचे से चूहे निकले तो चूहे नहीं निकल सकते, उनकी चमड़ी खिंच जाती है, तो वहाँ से चूहे पूरे खत्म हो जाते हैं। औषधि गुण है, जैसे मैंने बताया वो सर्पगंधा पौधा लगा था आयुर्वेद, सांप उसकी खुशबू सूंघ के भग जाता है, आएगा ही नहीं सर्पगंधा, उसका नाम इसलिए सर्पगंधा है। तो ये बहुत बड़ा साइंटिफिक फैक्ट है, तो ये हमारे आयुर्वेद में लिखा रहता है इसके बारे में। तो मैं आगे आपको वो दिखाना चाहता हूँ। प्लस हमारे इसमें जो ये तुअर लगी हुई है, जो धान लगी हुई है, जो हमारे देसी बीज है। तो सर को मैंने नेगेटिव एनर्जी, ज़्यादा मोबाइल देखने से क्या होता है, आँख खराब होती है, इंफ्रारेड रेजेज हमारे उसमें आती है, उसके अलावा हमारे को सोचने की क्षमता कम होती है, बीमारियाँ भी होती है, तो ये नेगेटिव एनर्जी है। हाँ, अब सर पूरी ताकत से आपका हाथ रोक लीजिए, मैं आपका हाथ नीचे नहीं कर पाऊँ, पूरी ताकत से। सर पुराने किसान भी रहे, फिट है एकदम, पूरी ताकत से रोके। अभी देखिए मैंने एक हाथ से सर का हाथ नीचे कर लिया, एक उंगली से, सर में ताकत ही नहीं है। देखिए फिर से देखिए, ये देखिए, ये देखिए सर लगाइए ताकत लगाइए अच्छी, ये देखिए अब थोड़ी आ गई सर में, हाँ आ गई, थोड़ी बढ़ गई, सर ने थोड़ा जोश लगाए, लेकिन सर के बाद ताकत नहीं। अब इसको रखिए, ये मोबाइल कोई और पकड़ लीजिए थोड़ी देर। हमारे शास्त्रों में लिखा है ऐसा तत्व जो हमारे जीवन को प्रकाशित करे उसे श्री कहते हैं। क्या कहते हैं? पत्ते गिर रहे हैं ऊपर से नेचुरल। हाँ, ऐसा तत्व, ऐसा तत्व, अभी आप सब लोगों को पॉजिटिव एनर्जी, गोबर रखा करो, डरोगे नहीं आप लोग। ऐसा तत्व जो हमारे जीवन को प्रकाशित करे उसे श्री कहते हैं। श्री एक ईश्वरीय शक्ति है जो हमारे गाय के गोबर में पाया जाता है, जिसमें लक्ष्मी जी का वास होता है। तो क्या इस गोबर में इतनी ताकत है? सर इसको अब ऊर्जा केंद्र से पकड़िए। अब सर ने गोबर पकड़ लिया, अब हाथ आगे कीजिए और पूरी ताकत से रोकिए सर। ये देखिए निशान पड़ गया सर को। सर ताकत बढ़ी क्या? ताकत बढ़ी नहीं बढ़ी? मतलब मेरे तो आप सोचिए जो मैं एक उंगली से एक उंगली से नीचे कर पा रहा था, लेकिन देखिए इस गोबर में कितनी ताकत है। तो ये हमारा शास्त्र कहता है। और ऊर्जा शास्त्र जब आप पढ़ोगे, मतलब मैं एनर्जी के लेवल से देख के बता सकता हूँ कि जमीन में किस चीज़ की कमी है। मैंने बताया था बच्चों को वहाँ डेमो है ना, जो जो आए थे। तो इतना अद्भुत शास्त्र है। सिर्फ जब तक आपको अपनी संस्कृति में प्राउड फीलिंग, देखिए सर के हाथ में निशान पड़ गए वो इतनी ताकत से मैंने किया। सर ताकत तो लगाया था ना?
हाँ लगाए थे, लगाए।
<laughs> ठीक है ठीक है। तो अब आगे चलते हैं हम, आइए।
इसलिए हमेशा हमें अच्छा काम करना चाहिए, सबका अच्छा सोचना चाहिए। थोड़ा सा गुस्सा करने में, इधर से आइए, थोड़ा सा गुस्सा करने में हम लोगों का कितना मन ख़राब हो जाता है, तो वो अच्छा नहीं रहता है। अभी देखिए ये भी हमने वाटर हार्वेस्टिंग के हिसाब से यहाँ पे ये बनाए। देखिए आपने इसके चारों तरफ हमने फूल वाले पौधे लगा दिए हैं। अब अगली बार आप आएंगे तो पूरे फूल ही फूल मिलेंगे। और अंदर हमने कमल के पौधे डाल दिए हैं, इसका एक वो ले लेना। अब आप देख रहे हैं ये चारों तरफ पेड़, तो यहाँ देख रहे हैं चारों तरफ हमने पेड़ रखे हैं। ये देखिए मूंगफली लगी हुई है, ये है ना, मूंगफली हमने तोड़ ली है, काफ़ी अच्छा उत्पादन है, ये देसी मूंगफली हमारी। अब आपको ये जो ऐसे दिख रहे हैं ये सब पेड़ है, देखिए सागौन के पेड़ है जो दुनिया के सबसे महंगे पेड़ों में से एक होते हैं। ऐसे हम लोगों ने चारों तरफ अलग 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 तरीके के पेड़ लगाए हुए हैं। ये अभी हमारा देसी मक्का लगा था, देखिए इसका साइज़ बड़ा छोटा है, ये अभी पूरी तोड़ाई हुई है इसकी। उस साइड हमारा पूरे फल का बगीचा अच्छा बड़ा। अब ये जो आपको पहाड़ दिख रहे हैं, ये पूरे पहाड़ों का रस इस धरती में आता है, मतलब कोई औषधि गुण से हमारी धरती में पड़ता है और हमारी ज़मीन इतनी उपजाऊ होती है। आपको चारों तरफ यहाँ पेड़ दिख रहे होंगे। अब जैसे ये तुअर लगी है, दिख रही है आपको तुअर लगी हुई, इसमें हमने अभी दो बार टू जी और थ्री जी कटिंग कर चुके हैं। इसको हमने चार बाय चार में लगाए हैं, दूर में लगाए हैं। और ये देखिए पेड़ों की छाव के बीच में है। और आप ज़मीन देखेंगे तो इसमें देखिए बहुत अच्छी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, सब लोग अच्छे से आके देखिएगा। ये देखिए इस तुअर को, इसमें हमने क्या किया, ऐसे पकड़े और ये जितने इसमें जो नए पौधे ये आए ना छोटे वाले, इसको देखिए हमने यहाँ से तोड़ दिए, तो ये और ज़्यादा कैनोपी बनाएगा। ये पंद्रह फीट तक ऊंचा जाता है। कितने फीट तक? सब लोग आ जाइए इधर जल्दी से। ये ऐसा करके हमने इसको तोड़ दिया। अब इसकी कैनोपी देखिए आप, और ये लगभग मेरी हाइट पाँच दस है तो ये छः फीट से ऊंचा है। दिख रहा है आपको, इसकी डठल दिख रही है। और अभी सर बताएंगे थोड़ा कैसा, सर थोड़ा बताइए ना कैसा ये। ये सात जन्म वाला हमारा पौधा है सर, ये पाँच साल तक पैदावार देता है सर। और एक पेड़ से हमारे पास वीडियोस रखें, तीन से चार किलो तक फल आते हैं, सूखे फल आते हैं, इतने आते हैं कि आप सोच नहीं सकते सर। कै हाँ ये देसी है सर, ये कैसी है सर बताइए।
देसी वैरायटी होगी ये, नहीं होगी अच्छी चौड़ी चौड़ी ये रहती है इसकी जो क्या बोलते हैं फली है ना, बड़ा दाना फलीदार।
और इसके हाँ, और इसको सर हमने सात साल तक शोध करके नेक्स्ट लेवल का पौधा बनाया है, जो कहते हैं ना सात जन्म वाला।
हम्म नहीं ठीक, नहीं बढ़िया है इसका।
कैसा दिख रहा है सर ये?
मेरे को लग रहा है शुरू में वो किए थे क्या, कटिंग किए होंगे दो बार, उसके बाद ये होती है ना।
हाँ दो बार दो बार हो चुकी है, एक बार और होगी अभी। आप इसकी देखिए, ये देखिए लेंथ, और इतनी दूर लगा, लेकिन जब ये पेड़ बनेगा इतनी ज़्यादा कैनोपी आएगी इसकी। देखिए हमने ये यहाँ से ऊपर से ये लिए, ये जो नई नई जो अभी एक सेकंड, ये जो नई आई हुई है इसको देखिए तोड़ दिया ऐसे ऐसे हमने कटिंग, अब ये और ज़्यादा कैनोपी बनाएगा। आप देख रहे हैं देसी। अब इसको हमने क्या किए थे, जो कचरा उगा था या जो था वहीं हार्वेस्टिंग कर दी। अब क्या होता है, हमारा जो पौधा है पचानवे परसेंट भोजन किससे लेता है पता है आपको? धूप, हवा और पानी से। कितना? धरती से ढाई से पाँच परसेंट चाहिए, ज़्यादा नहीं चाहिए उसको। अब धरती से इसको कम चाहिए, धरती से सिर्फ बहुत कम चाहिए, मेन धूप तो चारों तरफ हवा भी है। अब ये जो कचरा है ये अच्छा धान है, ये कचरा अगर इससे नीचे है और धूप इस पर प्रॉपर आ रही है तो ये हमारा अच्छा धान है नेचुरल, ये हमारा दोस्त है। क्या है ये हमारा? अभी आप लोगों ने दूसरी खेती में देखोगे एकदम काली जमीन, इससे आपको समझ में हो रहा है कि इसमें हमने दवाई ववाई कुछ नहीं डलवाए, दिख रहा है आपको। सिर्फ हमने निंदाई उस समय कराए थे जब ये पौधा छोटा था और कचरा, क्योंकि जो ये हमारा कचरा होता है ये धरती का बेटा बेटी है, क्या है ये, तो इसको हम गलत नहीं मानते। अब ये नीचे है तो ये क्या है, नेचुरल हमारी क्या है, मल्चिंग। ये धरती माता सबको पालने के लिए जगह देती है। अब हमारा पौधा ऊंचा तो ये क्या है हमारे और पानी को रोकेगा। अब जैसे ये है, ये अगर हमारे पौधों से ऊंचा जा रहा है तो हमको मजबूरी में इसको फिर ऐसे थोड़ा सा दबाना पड़ेगा। लेकिन अब इसका भी सूखने का समय आ चुका है। और अब ये जो जब अब जब ये हमारा ये ऐसे बिछा रहेगा तो ये धरती से पानी भी नहीं उड़ने देगा। तो ये नेचुरल मल्चिंग क्या करेगी, पानी को भी ज़मीन में, अभी देखना आप नीचे से ऐसा करके देखेंगे तो हमारी ज़मीन में जहाँ कचरा थोड़ा बहुत वहाँ हल्की हल्की नमी रहती है। तो उसका रीज़न उसका रीज़न इसलिए है क्योंकि ये जो कचरा भी हमारे प्राकृतिक खेती में क्या होता है, दोस्त होता है। हाँ, अगर ये दाल से ऊपर जाने लगेगा तो फिर हमें इसको हाँ नष्ट करना पड़ेगा या दबाना पड़ेगा और वहीं करके इसको मल्च कर देंगे हम जंगल टाइप। तो ये आप देख रहे हैं सर कैसा स्वस्थ दिख रहा है पौधा, अच्छा है।
नहीं अच्छा है, स्वस्थ है।
और कभी इसमें यूरिया डी पी नहीं डाले हमने, इतने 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 ज़बरदस्त हैं ये।
हम्म, नहीं अच्छे हैं प्लांट्स, हेल्दी हेल्दी।
और बीच बीच में हमने कुछ देसी मके, क्योंकि एक से एक से फसल नहीं होना चाहिए, तो ऑलरेडी हमारे जो कचरा उग रहा है तो ये भी बायोडाइवर्सिटी या मिश्रित खेती को मना ही रहा है। साथ में हमने कुछ कुछ बीच बीच में ऐसे मके लगा दिए थे देसी वाले।
हम्म, अच्छा।
तो इसके कारण क्या हुआ कि ये कभी भी एक से फसल नहीं लगाना चाहिए बीच में हमको, और कुछ भी नहीं है तो ये जो कचरा उगता है ये भी इसको क्या कर देता है, मिश्रित खेती की श्रेणी में ला देता है। तो कितनी ज़बरदस्त है, अगले साल आएंगे तो सब पेड़ होंगे, मतलब तीन महीने बाद आप आएंगे तो इतना। अभी इसको सिर्फ लगाए हुए सौ दिन हुए हैं, कितने दिन हुए हैं आप इसकी क्वालिटी देखिए। नहीं तो आपने देखे होंगे इतनी इतनी बड़ी होने के बाद तो वो तुअर दिखती भी नहीं, सब पास पास लगाते कितनी, हमने देखी कितनी दूर दूर।
ना पास लगाएंगे तो हाइट बढ़ते जाती है, प्रोडक्टिविटी उसकी कम रहती है।
अब आप देखिए कितना ज़बरदस्त है, मैं वही बता रहा हूँ।
इंसेक्ट पेस्ट का।
अब अब इसमें आपको बहुत अच्छी चीज़ इनने पूछे, वहीं छाव में आके बताता हूँ आपको, आइए।
ये सर ना डिजीज है ना इंसेक्ट पेस्ट है।
और सर कंपटीशन भी तो होगा ना, वीड वगैरह है तो वाटर ये सब के लिए।
तो वीट तो अब छोटी है ना, वीट तो देखिए छोटी है, अभी बड़ा हो गया, छोटी वीट से कोई कंपटीशन नहीं है।
न्यूट्रिशन और वाटर तो ले ही रहा है ना।
यही तो गलती है, ये धरती माता है सबके लिए। आप कितनी भाई बहन हैं?
तीन।
तीन है आप लोग, तो मम्मी का प्यार कम हुआ किसी में क्या? तो ये धरती है, इसमें तो हजारों भी उग जाए तो सबके लिए प्रेम रहेगा। प्रॉब्लम कब होगी? जब ये ऊंचा हो जाएगा। देखिए हमारी धरती में seventy five seventy five percent मित्र कीट है और ट्वेंटी फाइव परसेंट क्या है, शत्रु कीट। तो पचहत्तर वाले जीतेंगे ना, ये आपस में लड़ेंगे और मैनेज होंगे। देखिए बहुत, मैं आपको बहुत अच्छी चीज़ बता रहा हूँ, अच्छे से सुनिएगा सब लोग। देखिए हमारी धरती में अगर आयरन की कमी है तो इल्ली आएगी। किसकी कमी है?
ये ऑलरेडी लाल कलर की मिट्टी है तो इसमें आयरन बहुत प्रचुर मात्रा में है। हर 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 किसी का एक स्वभाव होता है, एक बहुत गुस्से वाला होता है, एक हंसने वाला होता है, एक सीरियस वाला होता है, एक चुप रहने वाला। आप लोगों में रहते हैं ना स्वभाव, वैसे धरती के अलग अलग स्वभाव होते हैं। अगर ये लाल लाल मिट्टी है तो इसमें आयरन की मात्रा क्या है? बहुत है, तो इसमें इल्लियाँ बहुत ना के बराबर आएंगी। प्लस अगर आप प्राकृतिक तरीके से चारों तरफ पेड़ ये हैं तो सेवेंटी फाइव परसेंट क्या है? मित्र कीट, और पच्चीस परसेंट क्या है? शत्रु कीट। तो पचहत्तर परसेंट वाले जीतेंगे, वो एक दूसरे को मार के मैनेज करेंगे। अगर कैल्शियम की कमी तो रस चूसक कीट आएंगे, काय की कमी है तो तो हम इस ज़मीन में कैल्शियम की बहुत कमी होती है, इसलिए हमने चूना ला के रखे हैं। प्रति एकड़ पचास पचास किलो के हम दो सौ किलो प्रति एकड़ ऐसे डालते हैं और बहुत सस्ता आता है चूना। तो चूना सबसे नेचुरल है। हम अभी पूरे में चूना ब्रॉडकास्ट करेंगे। इसमें जो थोड़े बहुत रस चूसक कीट दिख रहे हैं ना आपको, अभी हम चूना और डाल देंगे। तो ये चूना। और तीसरा क्या होता है, अगर सल्फर की कमी हो तो क्या आएंगे? फफूंद। तो हमारे गौ मात्रा में गौ गौमूत्र में फफूंद सल्फर बहुत अधिक मात्रा में होता है। और चौथा, सूक्ष्म तत्वों की कमी होगी तो क्या आएंगे? वायरस आएंगे। क्या आएंगे? तो सूक्ष्म तत्व ऑलरेडी हम जीवाणु और सब दे रहे हैं, तो सूक्ष्म तत्व की कमी है ही नहीं, इसलिए हमारा पौधा क्या है? एकदम स्वस्थ है। आइए अब थोड़ा आगे दिखाते हैं आपको।
नींबू तो बहुत लग गई है सब।
यहाँ पे आपको हर चीज़ मिलेगी और उधर साइड आप जाएंगे तो पूरे आम के, संतरे के, सागौन के पूरे जंगल है। ये देखिए जगह जगह ये गार्ड बने हुए हैं हमारे, देख रहे हैं आपको। हम इसमें बोरी, देखिए चूना पड़ा है, ये देखिए यहाँ पे चूना पड़ा है, ये चूना का ब्रॉडकास्ट यहाँ पे होगा पूरे खेत में। वाइट सीमेंट नहीं, सीमेंट में पैकिंग है उसकी, सीमेंट नहीं है वो, चूना है, चूना, कैल्शियम कार्बोनेट है वो। अब ये देखिए इसमें हम लोग गोबर रख देते हैं और ढाक देते हैं, और जब भी हमको गोबर निकालने बोरियां ली और हमने खेत में ब्रॉडकास्ट कर दिए। आसपास कोई भी ऐसा खेत नहीं है जहाँ यूरिया डी पी डालते हैं, हम एकदम ऊंचे में हैं, इसलिए हंड्रेड परसेंट हमारी प्राकृतिक है। ये आपको दिख रहा है बांस आस के ये सब भी, ये देखिए नेचुरल हमारी फेंसिंग है। आगे देखिए कितने सुंदर हमारे पूरे पेड़ कितने ज़बरदस्त हैं। ये देखिए ये हमारी धान है जो पच्चीस कुंटल होती है, मीठी धान। ये आप देखिए, बस थोड़ा सा हमने लेट लगाए थे लेकिन अभी भी कितनी अच्छी हमारी धान देखिए आप। थोड़ा लगाने में हम लेट हो गए थे बैल के कारण, थोड़ा सा लेट हो गए थे, फिर भी आप फसल देखिए हमारी कितनी अच्छी है। ये दिख रहा है आपको, ये ऐसे आठ ट्रंच बनाए हमने यहाँ जगह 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 ऐसे आठ, कितने बनाए हैं। अब ये पानी हमारा गेहूं में भी हो जाएगा। मतलब अगर हमारे यहाँ पानी नहीं है तो इस तरीके से हम कितना ज़बरदस्त वाटर का कंटेनमेंट कर सकते हैं, वाटर सोकिंग, वाटर मैनेजमेंट या ड्राई लैंड को भी कैसे पानी वाली बना सकते हैं। कितना ज़्यादा आगे मत जाना बेटा, हाँ हाँ कितना अच्छा देखिए आप, ये ये होगा बीस फीट मैक्सिमम।
कितना गहरा है ये?
तो ऐसे अगर आप आगे चारों तरफ घूमेंगे तो ऐसे के कितने हैं, आठ हैं, और उधर साइड दो हमने तालाब खोदे हैं बड़े बड़े।
हम्म।
तो पानी का मैनेजमेंट ड्राई लैंड में बिना पानी के खेती हम ऐसे करते हैं। तो ये इतने अच्छा आप मतलब वाटर मैनेजमेंट की सबसे बेस्ट तरीका ये है। आप लोगों को साक्षात दिख रहा दिख रहा है ना ये। अब हम जैसी धान कटेगी जीरो टेलेज से हम सीधे गेहूं बो देंगे और इससे दो पानी, और हम जो बोते हैं पुरातन गेहूं बोते हैं, सोना मोती, ग्वाला, खपली, बंसी, जो दो पानी में उग जाता है। कितने पानी में?
दो पानी।
तो बिना पानी के खेती कर सकते हैं हम, कर सकते हैं। आइए ये देखिए, ये है ग्लिसीडिया। आप इसकी जड़ देखिए कितनी मोटी है। अभी ये दो महीने बाद पूरा इंद्रधनुष के जैसा सा फैल जाएगा। वो देखिए वो दिख रहा है वो बड़ा वाला।
ये।
यहाँ पे सर थोड़ा क्या ये मुरम वाले एरिया में गलती से हमने लगा दिए थे, यहाँ पानी का स्टोरेज नहीं होता, इधर साइड थोड़ा होता है। ये वाला क्या है हमारा मुरम वाला एरिया था सर, फिर भी हमने कोशिश करके कीचड़ मचा के लगाए हैं इसमें। देखिए हमारे उसमें तीन तीन अमृत कहे जाते हैं ना, हरद, बरद और आंवला, तो बहेड़े का है ये पेड़ देखिए। हाँ, और त्रिफला अगर आपने एक महीने रेगुलर खा लिए तो आपका शरीर बहुत मजबूत हो जाएगा। और बहेड़ हरड़ का तो इतना ज़्यादा कहते हैं, उसका एक तिथि है, उसको ठंड के समय हमने घी के साथ तल के खा लिए तो सौ साल तक उम्र हो सकती है, हमारे अष्टांग हृदय में लिखा हुआ है। तो अद्भुत है ये चीज़। त्रिफला चूर्ण बनती है ना, उसमें से एक है ये। आंवले भी लगे हमारे बहुत सारे। अच्छा ये खेत हमारा यहीं देखेगा, बाकी पूरा आगे के खेत जो आप देखेंगे पूरे प्लेन है, सबने पेड़ वेड़ काट दिए हैं। देखिए वो ग्लिसीडिया लंबा वाला लगा है। अब सोचिए कि वो अब सब कट गए हैं, सब उगने लगे हैं फिर से, ये पूरे चारों तरफ लगे हैं। देखिए ना ग्लिसीडिया आपको, इन्हीं को हम काट के यहाँ बिछा देते हैं और रोटावेटर से या इन्हीं को काट के हम ये तुअर की दाल में बिछा देंगे। तो इतना ज़्यादा ये मतलब खाद का काम करेगा। चारों तरफ लगा दीजिए एक बार बरसात में। और ये बेशरम टाइप के जंगली पेड़ टाइप का है, इसको आपको कोई मेंटेनेंस नहीं करना है, ये नेचुरल बहुत बड़ा चौड़ा होता है। तो सोचिए अगर हम ग्लिसीडिया चारों तरफ लगा दें, या अगस्ती का पेड़ आता है, या सहजन मुनगा, तो हमारे चारों तरफ का फ़ायदा भी होगा, ये पत्तियाँ करके खाद भी बनेगी और इसको काट के भी आप नेचुरल ग्रीन का ग्रीन उसमें उपयोग कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमको भीड़ और कोई ये ऐसा इंद्रधनुष टाइप पैदा होता है, इधर इधर नहीं फैलता, तो बहुत ज़्यादा आपकी जगह भी नहीं घेरता ये। लगभग डेढ़ से दो एकड़ में धान लगी है, दो तीन एकड़ में हमने मक्का लगाए थे, और बाकी फिर हमारा वो है यहाँ पे। ये देखिए एक तालाब ये है,
हम्म हम्म।
एक उस साइड भी है ऐसे उधर भी। अब ये देखिए आगे तुअर है और ये पूरा पहाड़ों का रस बह के इसमें आता है। ट्रैकिंग के लिए बहुत ज़बरदस्त जगह है ये।
इन सब का आइडिया कैसे आया?
आइडिया मेरे को ऐसा आया कि मेरे पापा को कैंसर हो गया था, तो जब पापा पहले बहुत अच्छी फसल होती थी, उनको कई अवार्ड्स मिले थे, बोले जब से यूरिया डी पी डाले दो चार साल अच्छी मिली, फिर से डाउन हो गया, खेती से मन भी हट गया। फिर मेरे को समझ में आया तो मैंने इसकी तरफ गया, फिर शास्त्र पढ़ा, चीज़ें पढ़ा, तो धीरे धीरे सब चीज़ें अपने आप समझ में आने लगी। अच्छा मेरे को ज़्यादा समझता नहीं तो आसान शब्दों में समझता था, तो वैसे आपको समझा रहा हूँ।